शाम वी देखो है दिवाना राधारानी का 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 यहां डाली डाली पर यहां पत्ते पत्ते पर राज राधे का चलता काव के हर रस्ते पर शाम वी देखो है दिवाना राधारानी का शाम वी देखो है दिवाना राधारानी का शाम वी देखो है दिवाना राधारानी का मिर साम वी देखो है दिवाना राधारानी का जाया है है हाँ है जड़े कर दोड़े कर दो हो प्रॉब है कोई नंद लाल कहता, कोई गोपाल कहता कोई कहता कनया, कोई बंसी का बजया कोई कहता कनया, कोई बंसी का बजया नाम बदल कर रख डाला, जोसे कृष्ण मुरारी का मेरा शाम बी देखो, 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 शाम बी देखो है दिवाना आधरानी का असरेंदा वन में हुक्म चले रक्तावन में हुक्म से बर्साने वारी का मेरा साम बिदे को है दिवाना दारानी का साम बिदे को है दिवाना दारानी का सब को कहते देखा बड़ी सरकार है राधे वो सब को कहते देखा बड़ी सरकार है राधे लगेगा पार भब से कहो एक बार श्राधे लगेगा पार भब से कहो एक बार राधे बड़ा गजब का रुत्वा है उसकी सरकारी का शाम में बिदे को है दिवाना दारानी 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 का व्रंदावन में हुक्म चले परसाने वाली का शाम विजे को है दिवाना राधारानी का मेरा शाम विजे को है दिवाना राधारानी का व्रंदावन में हुक्म चले परसाने वाली का शाम विजे को है दिवाना राधारानी का शाम विजे को है दिवाना राधारानी का शाम विजे को है दिवाना राधारानी का हरूँ यहां डाली डाली पर यहां पत्ते पत्ते पर राज राधे का चलता काव के हर रसते पर चार तरप डंका बजता चार तरप डंका बजता प्रसभान दुलारी का शाम विजे को देखो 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 शाम विजे को है दिवाना राधारानी का अमिर साम विजे को है दिवाना राधारानी का बिन्दावन में हुक्म चले है फरसाने वानी का शाम विजे को है दिवाना राधारानी का अमिर साम विजे को है दिवाना राधारानी का अमिर साम विजे का विजे कानी का कोई नंदलाल कहता, कोई गोपाल कहता कोई कहता कनिया, कोई बंसी का बजया कोई कहता कनिया, कोई बंसी का बजया कोई कहता कनिया, कोई बंसी का बजया नाम बदल कर रख डाला, जोसे क्रिश्न मुरारी का शाम में भी देखो, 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 शाम में भी देखो है दिवाना का धरानी का अधर शाम में भी देखो है दिवाना धरानी का प्रंदावन में हुक्म चले वर्साने वारी का व्रसाब अपने आपको जोड सकते हैं यह सभी सिवा जिनके बारे मैं बताया है हर रोज वहां हो रही है आप जब चाहिए वहां के सीवा की दर्शन करें आद्वा घर बेटे जो टीवी चनल के माधियम से सच्कार टीवी के माधियम से इस गंगा का दर्शन कर रहे हैं आप सबाग ये स्वफसर प्रात हो रहा है इन माउं की चड़नों की सिवा करतो है इस सबी सिवाउं से अपने आपको जोड़ने का तो अपने योगदान के हाथ अकिबड़ाए और अपने आपको जोड़ें इस इक साथ में योगदासन के आप देख रहे हैं अगर आप इसमें कर सकते हैं जो यहां है वो काउंटर पर जाकर क्या दिव्जान करें लेते हुए पोतिपाट की अजमान बच सकते हैं अब आईए बिलम ना करते हैं चलते सद्वड़ने भगवान की आमनती वाड़ी की और एक बार पुरह दोनों हाथ उठाकर बढ़ाई जोश के साथ में मोलेंगे राधे राधे श्री गडेशाय नमाहा श्री सरस्वत्य नमाहा श्रीमते रामान जाय नमाहा नारायनम नमस्कृत्य नरम्चैवे नरोत्यमम् देवीम सरस्वतीम व्यासम् ततो जयमुदीरे लक्षमी नाच समारंभाम नाच आमुनमध्यमाः अस्मदाचार्य परयंतां वंदे भुरु जय जय नवल किशोर जय गोपी चित चोर प्रबोर जय जय मांखन चोर राधा मेरी मात हैं पिता मेरे घनश्यां इन दोनों के चरणों में मेरा कोटी कोटी प्रणा मेरा कोटी कोटी प्रणा मेरा कोटी कोटी प्रणा आए हो तो प्रेम से लोहरी का नाम सब भक्तों को अनिरुद्ध की जय जय राधेश्यां जय जय राधेश्यां जय जय राधेश्यां जय जय सितारां अगर नाथ देखोगे अगर नाथ देखोगे अभुगुण हमारे आप मैंसे कितने लोगों के पास अभुगुण है? हमारे पास तो बहुत हम बहुत अभुगुणी बस भगवान से यही प्राधना है के हेनाथ यदि आपने हमारे अभुगुण देखे आपने यदि हमारे अभुगुण देखे तो हेनाथ फिर हमारे अभुगुण देखेगा को इसलिए अगर नाथ देखोगे अभुगुण हमारे तो हम कैसे भव से लगींगे किनारे अगर नाथ देखोगे अभुगुण हमारे अगर नाथ देखोगे अभुगुण हमारे अगर नाथ देखोगे अभुगुण हमारे अगर नाथ देखोगे अगर देखोगे अगर नाथ देखोगे अगर नाथ देखोगे पति तौक पावन्स करते गृपानी दि करते गृपानी दि कि ये पाप रैंश सुयश के शहारे अगर आत देखोगे कि ये पावन्स करते गृपानी दि रहे बावन्स करते गृपानी देखोगे हमारे लिए क्यों दे रखिये हो दे रखिये हो हमारे लिए क्यों दे रखिये हो गड़ी का अजा मिल को पलहर में तारे अगर आँच देखोगे अब गुड हमारे अगर आँच देखोगे माना अधम है अपावन को दिल है ये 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 माना अधम है अपावन को दिल है सब कुछ है लेकिन भागवन तुमारे अगर नात देखोगे अब गुड हमारे अगर नात देखोगे अब गुड हमारे ये माना कैसे भाव से लगेंगे किनारे अगर नात देखोगे अब गुड हमारे अगर नात देखोगे अब गुड हमारे अगर नात देखोगे अगर नात देखोगे भूलिये भक्त बत्सलों भगवान की जय श्री व्रंदावन विहारे लाज की जय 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 श्री लाज जय परम मंगल में परात्पर अखलेश्वर क्या श्री मन्यारायन जय श्रीकृष्णा राधे राधें स्वागच है आप सभी का आज की मंगल मैं, अमर्च मैं कछा में प्रिय भक्तो इंदौर की पावन धरा जो वर्षों से आध्यात्म के नाम से जानी और पहचानी जाती है भक्ती की पावन धरा है यह इस कलिकाल में यदी धर्म को, आध्यात्म को, सनातन को बचा कर रखा है तो आप जैसे महान भक्तों ने बचा करके रखा इस घोर कलियुग में भी आप जैसे महान भक्ते हैं जो कछा रसक हैं, कछा प्रैमी है भगवान की ऐसी दिव्य कच्छा को श्रवन करने के लिए आप सभी अपने अपने कामों को जोड़ कर बड़ी दूर दूर से आप आए सभी का बहुत-बहुत स्वागत, सबका वंदन, सबका बहुत-बहुत अभिनंदन है इस पावंसी अम्रत में कच्छा में इस कच्छा का आयोजन हमारे भईया श्री मान रमेश मेंदोला जी मित्र मंडल आपकी ओर से ये सुन्दर सायोजन हो रहा है और श्री रमेश मेंदोला जी आप श्री तो बहुत वर्सों से ऐसे बहुत सारे आयोजन करते चले आए हैं और आप सभी को भक्ती और भगवान से जोडते चले आए हैं सबसे अधिक कठा कराने वाले इन दौर में मुझे लगता है सबसे अधिक कठा कराने वाले भईया श्री रमेश महन्दोला जी सबको बुला कर आपको कहीं जाने की जरूरती नहीं पड़ती सबको यहीं बुला बुला करके आपको कठा की गंगा में डूकी लगवाती रहते हैं और ये जगह कठा के लिए नियुकते हैं सभी महापुरुशों के चरण सभूमी पर पड़े हैं और ना जाने कितनी बार यहां से आपको कठा श्रुण करने का बार बार लाव मिला है प्रिभक्तो जब राजा धार में को हो तो प्रजा धार में को ही जाती है यथा राजा तशा प्रजा जैसा राजा होता है वैसी प्रजा होती है राजा का धार में कोना ज़रूरी है और आप लोगों के सुन्दर सा प्रैम और भाव के बलपर आज स्वयम भगवान भागवची की रूप में आपके पास चलकर करके आये हैं प्रत्यक्षाह कृष्ण ये वही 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 आज हमारी मैया बड़ी दूर-दूर से आए हैं भाईया लोग भी बड़ी दूर-दूर से आए हैं और कछा की गंगा में आज हम सब दुबकी लगाएंगे प्रेम पुर्वक्त जन्माध्यस्यतोन्वयाधितरतस चार्थे स्वभिग्यास्वराथ तेने ब्रह्महर्दाययाधिकवय मुहयंतियत्सूरयाथ ते जो वारि मृदाम यठा विनिमयो यत्रत्रि सर्गो मृषा धामना स्वेन सदा निरस्त कुहकं सत्यंपरं धीमहि सत्यंपरं धीमहि भागवत श्रीवेदव्याजी महराश्रू करते हैं जन्माधियस्यते जन्माध्यस्यते जो परमात्मा जन्म देने वाले हैं, पालन करने वाले हैं, संगार करने वाले हैं, जो सबकुछ जानने वाले चार्थे सुभिज्या स्वराठ, तेने ब्रह्म हिर्दाय यादि कवह, मुहियंत यत्सूर्या अच्छा मैं यह बताओ भगवान की कौन-कौन सी लीलाएं आपको मोहित करती है मोहित में भ्रहमित करती है बताओ भगवान की कौन-कौन सी लीलाएं आपको भ्रहमित करती है भगवान की कुछ लीलाएं ऐसी हैं जो हम सबको भ्रहमित करती है जैसे माता सती को भ्रम हो गया किस लीला पर भ्रम हुआ मैया ओ मेरी मा अब सुन लो मेरी मा सभी लोग प्रेम पूरवक सुनो सांती से सुनो मैया ओ पंचैती मैया काहे इतना हला कर रही हो मेरी मा सुन लो आप सब द्यान पूरुवक सुनिएगा तो पैट आप रहिएगा बिलकुल सुनो ये बताओ कि माता सती को भगवान राम की किस लीला पर मोह हो गया वो भ्रमित हो गई किस लीला कौन सी लीला चीवो सीता हरन की लीला जब रावण माता सीता हरन करके गया तो माता सीता को राम जी जंगल जंगल ढूण रहे हैं हे खग म्रग है मधु करश्रैनी तुम देखी सीता म्रगनैनी क्या तुमने हमारी सीता देखी है सबसे राम जी पूँच रहे हैं इस लीला को देखकर माता सती को लगा ये कैसे भगवान यदि ये भगवान होते तो अपनी पतनी का पता ना लगा लेते इन्हें खुद की पतनी का पता नहीं इन्हें खुद के बारे में पता नहीं तो हमारे बारे में क्या जानेंगे ये कोई भगवान नहीं हो सकते संकर जी ने बहुत समझाया कि ये भगवान है, ये जो कर रहे हैं, ये इनकी क्या है? ये इनकी क्या है? क्या है? लीला है, अभी नहीं है, पर माता सती नहीं समझें, बहुत समझाया भगवान संकर ने, अच्छा भगवान संकर कौन है? गुरू, माता सती को शिव जैसा गुरू मिला, सिव जैसे गुरू से ना समझी तो परिणाम क्या हुआ माता सती राम जी की परिक्षा लेने गई और उस परिक्षा में फेल हो गई माता सती क्या वन कर गई थी परिक्षा लेने मैं यह बताओ क्या वन कर गई सीता वन कर गई सीता वन कर क्यों गई सीता बनकर क्यों गई अच्छा सीता कौन है बोलो मेरी मा सीता कौन है सीता है भक्ती सीता मतलब जोर से सीता मतलब भक्ती तो सीता भक्ती है और माता सती सीता बनकर गई मतलब नकली सीता, मतलब नकली भक्ती और नकली भक्ती जब गई माता सीता, नकली सीता बन कर गई तो राम जी के सामने टिक ना पाई नकली भक्ती भगवान के सामने टिक ही नहीं पाती इसलिए भक्ती नकली नहीं, असली होनी चाहिए नकली भक्ती क्या है? नकली भक्ती किसे कहते हैं? आप लोग जो भक्ती करते हैं, वो वसली है या नकली है? मैया, ओ मिरी माँ मैया, ओ पंचाइती मैया एक खड़े होके देखो कुरसी वाली मैया से पंचाइत चल रही है सुन लो मिरी माँ सुनो हम लोग जो भक्ति करते हैं वो असली है के नकली है कहीं हमारी भक्ति भी सती जैसी तो नहीं है है ना नकली भक्ति क्या है अच्छा आपको पता है नकली भक्ति और असली भक्ति में अंतर क्या है नकली भक्ती होती है जो केबल बाहर से होती है कोई आया तो पूजा में बैठ गए ताकि लोग देखें कि वाह बड़े पुजारी है कोई आया तो माला जपने लग गए कोई देखें वाह बहुत माला जपते है जो केबल दूसरों को दिखाने के लिए लोग करते है वो नकली है और जो असली होती है वो बाहर होती ही नहीं नकली भक्ती है जो बाहर दिखती है असली भक्ती जो है उसे दिखानी नहीं पड़ती वो जब भीतर होती है तो जब भीतर है तो अपने आप प्रगट होती है बाहर दिखने लगती है उसके स्वभाव में उसके आचरण में For example असली भक्त जो होता है वो भक्त कभी भगवान से शिकायत नहीं करता जहां शिकायत है हे भगवान तुमने ये नहीं दिया ये दे दिया हे भगवान तुमने हमारे साथ ऐसा किया जहां शिकायत है वहां भक्ती नहीं है जहां भक्ती होगी वहां शिकायत नहीं होगी अच्छा भक्ती किसे कहते हैं भक्ती की परिभासा क्या है मैया भक्ती की परिभासा क्या है भक्ती किसे कहते है समर्पन को भक्ती कहते है क्या है क्या है मेरी मा समर्पन कैसा समर्पन बादलों के जैसा आप लोगों ने बादल देखे है बताओ बादल किसके आधीन होते हैं फड़ा फड़ उत्तर दो बादल बादल किसके आधीन होते हैं मैं यह बताएंगी जस्मा वाली बताओ मेरी माँ बादल किसके आधीन होते हैं हाँ आपके पती के हाँ बादल किसके आधिन होते हैं मेरी माँ हवा के हवा जैसी चलती है बादल वैसे उड़ते हैं हवा यदि पूरब की तरफ जा रही है तो बादल भी पूरब की तरफ जा रही है हवा उत्तर की तरफ जा रही है तो बादल भी बादल अपने आप कभी कहीं नहीं जाते वो तो हवा जहां उन्हें ले जाना चाहे बादल वहाँ वहाँ चले जाते है और हवा जैसी चलती है बादल वैसे चलते है हवा तेज चलेगी तो बादल भी तेज हवा धीमी चलेगी तो बादल भी धीमें चलेंगे, सिलो चलेंगे समरपन इसी को कहते हैं बादल कभी हवा के विप्रीत नहीं चलते चलते हैं जो बादल सदा हवा के साथ रहते हैं वही तो समरपन है जो भगवान के भक्त होते हैं वो सदा भगवान के साथ रहते हैं जैसे भगवान हवा चलाएं भक्त वैसे चलता है, तेरे फूलों से भी प्यार, तेरे काटों से भी प्यार, तू दुख में रखेगा तो दुख में रहूंगा, तू सुख में रखेगा तो सुख में रहूंगा, यही है समर्पन, दुख दे दे तो शिकायत ना करने लग जा अरे मैं कुई हूँ, मेरे जमान है कुई एक लड़की गाना गा रही थी, मैं नहीं तो कौन बे मैं नहीं तो कौन बे कहीं मिल जाए तो बता देना तेरे जैसों से तो बेटा ये माटी भरी पड़ी है तेरे जैसों से तेरे जैसे करोड़ों यहां माटी हो गए मैं नहीं तो कौन बे तेरे जैसे यहां करोड़ों माटी हो गए इसलिए भगवान की जैसे रखें राम जी रहना चाहिए और सीता राम सीता राम जिन्दगी की डोर सौं पहांच दीना नाथ के और महलों में रखें चाहे जोपड़ी में वासदे इश्वर की मरजी में रहना और रहना भी कैसे रोते नहीं कैसे रहना रोते नहीं हसते रहना अब देखो ना बिडंबना के यदि आपके जीवन में दुख है तो उस दुख में भी आपको रोना नहीं है हसना है क्यों हसना है अरे हसना इसलिए है क्योंकि हसता हुआ भक्त भगवान को प्यारा लगता है रोता हुआ भक्त भगवान को अच्छा नहीं लगता इसलिए हसते रहा करो हाँ कभी रोना है तो भगवान की याद में रोया करो इसलिए नहीं रोना कि मैं गरीब हूँ, इसलिए रोना है कि हे प्रभू आपका दरसन नहीं हुआ, दौनों बातें अलग हो गई न, मैं बड़ा गरीब हूँ, एक तो इसलिए रोना है, मेरा काम नहीं बन रहा है, एक तो इसलिए रोना है, और एक ये रोना है कि हे प्रभू के लिए रौना है और एक गरीवी से रौना है तो गरीवी आए तो रौना मत रौना तो सिर्व भगवान के लिए सपना देखो तो केवल भगवान का देखो इंतिजार करो तो केवल आखों को इंतिजार है सरकार आपका हमें और किसी का इंकजार नहीं शवरी बन जाओ सवरी निहार रासिता आएंगे राम जी शवरी निहार रासिता आएंगे राम जी तो सवरी की तर हमें राम का इंतिजार करना चाहिए शवरी निहार रासता आएंगे राम जी शवरी निहार रासता आएंगे राम जी सवरी के मीठे मीठे बेर खाएंगे राम जी बस इंतिजार आँखों को इंतिजार है सरकार आपका ना जाने होगा कब हमें दीदार आपका आँखों को इंतिजार है सरकार आपका तो रोना है सिर्व भगवान के लिए इंतिजार करना है सिर्व भगवान का सपना देखना है सिर्व भगवान का यही भक्ती है रहना चाहिए गरीवी से ने गरीवी में खुश रहो हर हाल में प्रसन रहो एक मैय अवरंदा बन गई वहाँ गोपाल जी खरीदने लग गई अरे भाईया जरह हमें ये वाले गोपाल जी दे दो लट्डू गोपाल जी अच्छा दुकानदार बोला ये नहीं ये वाले ले लो ये भी तो वैसे ही है बोले नहीं हमें ये वाले नहीं चाहिए वो वाले चाहिए क्यों क्योंकि उनमें मुस्कुराहट है वो मुस्कुरा ज़्यादा रहे है वो मुस्कुरा रहे है दुकानदार ने वही दिया बहुत सारे गोपाल जी देखते हैं पर जिन में समाइल ज़्यादा हो जो मन को भाजाएं मुस्कुराहट जिनी में ज़्यादा हो वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं सोचो कि जब मुस्कुराने वाले भगवान भगत को चाहिए तो भगवान ने भी सर्थ रख दी हर परिस्थिती में मुश्कुराने वाला खुश रहने वाला भक्त मुझे चाहिए हर परिस्थिती में प्रसन रोना है तो केवल गोविंद की यादों में आपको रोने की छूट है पर कहां? केवल केवल भगवान के लिए संसार के लिए रोने की इजाज़त नहीं है आपके पास परमीशन नहीं है फिर भी आप रोते हैं इतना ना रोया करो मेरी मा सपना देखा करो तो किसका राधा रानी के पाव में कोई घाव हो गया जब राधा रानी के पाव में घाव हो गया तो किसी को पता ही नहीं चला कि घाव है एक दिन एक सक्षी ने देख लिया अरी राधा ये तेरे पाव में घाव कैसा राधा रानी ने छिपाया ना ना कोई घाव नहीं है ठीक है ठीक है सब सही है सक्खी ने दूसरी से कहा तीसरी से कहा अरी सक्खी राधा रानी के चरणों में कोई घाव है पाव में कोई घाव हो गया सारी सक्खी आ गया राधा ओ राधा ये तरी पाव में घाव कैसा है राधा ने कहा जाने दे सखी ऐसी है मैं रास्ते से जा रही थी जाड़ियों के पास से गुजरी तो घाव हो गया लग गई अच्छा कब लगी बहुत दिन हो गई बहुत दिन तो एक वर हमें दिखा तो दे कहां घाव हुआ कोई वातनी जाने दे सखी क्यों पीछे पड़ी है ना राधा ये घाव सखी ने कहां बड़ा गहरा है दिखा अच्छा तो मैं दिखाती हूँ पर तुम किसी से कहना मत हाँ हाँ हम किसी से नहीं कहेंगी राधा रानी ने दिखाया पाव में घाव था दूसरी ने कहा सखी अरी राधा तुमने कहा कि ये घाव जाडियों से हो गया और बहुत दिन पुराना है पर इसे देख कर लगता नहीं है कि ये बहुत दिन पुराना है ये तो नया घाव दिख रहा है तुझे कहीं आज कल में ही ये घाव लगा है जल्दी बता, तुझे ये कैसे चोट लगी, कहां तुझे ये घाव हुआ अरी सक्खी मत पूच निनी बताना पड़ेगा, बहुत जिद किया जब गोपियों ने, सक्खियों ने श्री राधारानी को रहा न गया, बहुत बहाने बनाई राधारानी पर कोई बहाना चला नहीं, सक्खियां भी कोई कम नहीं थी, राधारानी को पढ़ना जानती थी उनके दिल को पढ़ना जानती थी, तुझे सच कह रहे हैं कि जूट कह रहे हैं ये भी मैं जानती हूँ सल सही बता, ये घाव तुझे कैसे हुआ श्री राधा राने ने कहा सक्खी ये घाव बहुत पुराना है जब स्याम सुंदर हमें छोड़ कर गए और जब उन्होंने यमना के तटपर आकर के हमसे कहा राधा हमें उद्धव जी हमें अकरूर जी लेने के लिए आए है कल सुबह होते ही मैं मथुरा चला जाओंगा और जब उन्होंने ये बात कही कि कल मैं मथुरा चला जाओंगा तो श्री राधा रानी ने कहा कनहिया तो क्या हमें भी साथ ले चलोगे उन्होंने कहा नहीं हमें अकेले ही जाना है तो कनिया तुम्हारे बिना मैं कैसे जिऊंगी तुम्हारे बिना मैं कैसे रहूंगी उन्होंने कहा रहना तो पड़ेगा जब मैंने ये सोचा कि मुझे कृष्ण के बिना रहना पड़ेगा तो मैं कृष्ण के बिना रहूंगी ये सोचकर मैं गिर पड़ी और जब गिरी तो मेरे पाऊ में बगल में पड़ा पथर श्योभ हो गया स्याम संदर ने उठाया और वो पथर से घाव हो गया मेरे पाऊ में श्याम सुंदर ने सम्हाला उन्होंने उसे घाओ को साप किया दवाई लगाई गए जब सुबह हुई और कनहिया छोड़ कर चले गए और उनके प्रेम में जब मैं डूबती हूँ तो वो मेरे ख्वाबों में वो मेरे सपनों में आते हैं और सपने में आकर बूशते हैं राधा रानी से अरी राधा तेरा दर्द कैसा है तेरा घाओ कैसा है कम हुआ ला मैं इसकी पट्टी कर देता हूँ तो कनहिया आते हैं सपने में और वो दवाई लगाते हैं वो मुझे सपर्स करते हैं बड़ा अच्छा लगता है उस गहाओ में वो दवाई लगा कर चले जाते हैं एक सखी ने कहा री सखी कनहिया को गए तो वर्सों हो गए सालों से तेरा घाओ नहीं भरा जरा सा राधा रानी ने कहा गाव तो कब कब भर जाता मैं स्वयम इस गाव को भरने ही नहीं देती रात को कनिया सपने में मलहम लगा कर जाते हैं सवेरे मैं अपनी उंगली से उसे फिर ताजा कर देती हूं फिर उसे मैं गहरा कर देती हूं क्यों तूसे गहरा क्यों करती है सखी यदि ये गाव भर गया तो कनहिया स्वपन में आना छोड़ देंगे कि गाव भर गया अब जाने से क्या लाव हूं कम से कम इस गाव को भरने के बहाने कनहिया का दर्शन सपने में रोज हो जाता है इसलिए मुझे ये दर्द चाहिए दर्द की मारी बन-बन डोलू बैद मिले नहीं कोई ये प्रेम है ये भक्ती है जहां सिर्व भगवान को चाहा जाता है भगवान से कुछ नहीं चाहा जाता यदि उनका दिया दर्द है ना तो वो दर्द भी खूपसूरत है उसे दर्द को भी फील करो ये समझो कि ये पीडावी यदि परमात्मा यदि मा बच्चे को छपड मारती है कई वारितना जोर का मारती है मा कि बच्चे के गालों में उंगलियों के निसान पड़ जाते है गाल पे हाथ रखें बच्चे तो दर्द होता है बच्चों को लगता है मेरी मा कितनी निर्दई है कितनी कठोर है देखो उन्होंने ऐसा मारा कि उंगलियों के निसान पड़ गए पर कौन समझाए उस बच्चे को बेटा तेरी मा निर्दई नहीं है तेरी मा कठोर नहीं है यदि तेरी माने, तेरे गाल में कसके थपड मारा है, तो उस थपड में उस दर्द में भी तेरी कोई ना कोई भलाई ही है, तेरा भला है, तु अभी नहीं समझ रहा है, पर भविश्च में तुझे इस थपड में कोई ना कोई भलाई छिपी नजर आएगी, इश्वर भी मैं अनुभव करना चाहिए के प्रभू अब आप ही आए हो दर्द बनके जो दिल मैं समाए मेरे दर्द बनके जो दिल मैं समाए मेरे अब निकल के न जाने का वादा करू अब सदा मेरे दर्द बनके रहिएगा तो भगवान का सच्चा भग तो वही हो सकता है जो हर स्थिती में प्रसन्य रहे सुख में दुख में सम रहे हर बात पर गोविंद का धन्यवाद दे वही अच्छा भगत है और जो बात बात पर केवल शिकायत करने लग जाए वो जूठा है सच्चा नहीं जैसे माता सती नकली सीता बनकर गई तो पकड में आ गई भगवान राम के सामने टिक ना पाई नकली भगती भगवान के सामने टिक ही नहीं पाईगी जैसे नकली सीता मतलब सती नकली बनकर गई तो राम जी के आगे टिक ही नहीं पाईगी यही है सिद्धान्त जीवन का यही है जीवन का सिद्धान्त असली बनो भगवान पर संदेह सती माने किया तो देख लीजिए इसलिए भगवान की लीलाएं अधाह अगाध हैं जहां मुहियन्त यत्सूर यह बड़े बड़े यत्सूरी ग्यानी ध्यानी ब्रह्मा जीवी मोहत हो गए ऐसे भगवान को भला हम कितना जानेंगी इसलिए भगवान को कौन जान सकता है आप मैंसे कितने लोग भगवान को जानते हैं कितने लोग भगवान को जानते हैं आप जानते हैं बताव आप लोगों ने कैसे जाना भगवान को कैसे जाना कैसे जाना मैया ओ मोबाइल वाली मैया मैया, पंचाय चल रही है कैसे जाना आपने भगवान को मेरी माँ ओ लाल मैया, काहे खड़ी हो बैठो कैसे जाना आपने भगवान को मेरी माँ सुनो भगवान को वही जान सकता है आप लोग जानते होंगे भगवान को पर भगवान को वही जान सकता है जिसे स्वयम भगवान जनाना चाहे हम अपने तप अपने जप अपनी भक्ती के बल से भगवान को कभी नहीं जान सकते भगवान कृपा करके अपना बोध कराएंगे तो हम कुछ उन्हें जान सकते हैं जानत तुम ही तुम ही हुई जाए भगवान को वही जान सकता है जिसे वो जनाना चाहें वरना किसी की ताकत नहीं है कि वो उन्हें जान ले भगवान भगवान है भगवान को महसूस किया जा सकता है उस परमात्मा को जो तेजो वारी मृदाम यथा विनिमयो यत्रत्र शर्गो मृशा धामना स्वेन सदा निरस्त को हकम सत्यम परमधी मही जो परमात्मा सत्य स्वरूप है ऐसे परमात्मा को हम बारं बार नमस्कार करते हैं धर्माह प्रोजित कैत वोत्र परमो निर्मत सराणाम सताम वेद्यम वास्तव मत्र वस्कुषिवदम तापत्रयोन मूलिनम श्रीमत भागवते महामुनिकृते किमबा परेरिश्वरह सद्यो रध्य वरुध्यते त्रक्रत्विह शुष्रो सुभिस्तक्षनात् धर्माह धर्म क्या है जे वो निस्काम और निस्कपट हो वही धर्म है और भागवत में निस्कपटता है ऐसी भागवत जी है जो हमें निस्काम और निस्कपट बनाती है भागवत सुरवन करने वाले के हिर्दय में भगवान उसे एक्षण प्रगट हो जाते हैं जेसे एक्षण वो भगवान को कथा भगवान की गधाव को सुनने का मन बनाता है उसे एक्षण प्रगट हो जाते हैं भागवत का पहला प्रशन है मनुष्य मात्र का धर्म क्या है मनुष्य का धर्म क्या है हमारा धर्म क्या है मेरी मा बताओ आप भड़ा भड़ हमारा धर्म क्या है आपका धर्म क्या है मेरी मा आपका धर्म क्या है आप लोगों का धर्म क्या है हाँ आप बताओ मैया औरेंज में यह बताएंगे हाँ आपका धर्म क्या है क्या आप बताओ भीया पाने पीने वाले भीया धर्म क्या है आपका हमारा धर्म न हमारे धर्म की परिभासाएं अनेक है हर इस्थिती काल पर इस्थिती पर धर्म अलग होता है इस्त्री का धर्म अलग है पुरुस का धर्म अलग है राजा का धर्म अलग है और प्रजा का धर्म बेटे का धर्म अलग है माता पिता का धर्म अलग है बेटी का धर्म अलग है बेटे का धर्म अलग है भाई का धर्म अलग है अतिधी का धर्म अलग है अब इन धर्मों को कैसे समझें अच्छा यह बताओ आपके जीवन में कितने परसेंट धर्म है आपके भीतर कितने परसेंट धर्म है? कितने? मैया, ओ मिरी मा, कितने परसेंट धर्म है? मैया, ओ मिरी मा, जानर जा रही हो मैया के आ रही हो? ये दो मैया जा रही है, के आ रही है? बैठो मिरी मा, अच्छा, यहां इतना सब छोड़ के वहां बैठने गई है? अच्छा, सुनो, हमारा धर्म कैसा है और कैसा होना चाहिए? अच्छा, सुनो, हम सब का धर्म अलग अलग है मैया के पंचायक पूरी नहीं हो पा रही है आज लगता नहीं हो पाएगी आज होपाएगी पंचायक पूरी धbowsके नहीं? बता दो, लिखे तो मैं दे दो अच्छा नहीं हो पाएगी हर थोड़ी थोड़ी देर में बात हो रही है किस से हो रही है पति परमेश्वर से नहीं रहा जा रहा बिल्कुल भी सुनो हमारे जीवन में धर्म का होना कितना आवश्चक है आज लोग कहते हैं कि धर्म क्या है क्यों धर्म हम अपनाएं क्या क्या शब्दों का प्रयोग हमारे देश में होता है हम आपको बताते हैं धर्म क्यों जरूरी है और कितना जरूरी है एक प्रश्ण पूँचूंगा फिर उत्तर देना इन दौर में एक लड़का रहता है वो लड़का उसकी एक बहन है वो एक भाई और एक बहन भाई बहन है एक लड़का इंदौर का उसकी बहन भी बहुत अच्छी है सुन्दर है वो अपनी बहन से बहुत प्यार करता है पर जब वो अपने घर के बाहर निकलता है तो गली महले नगर की बहन बेटियों को वो गंदी नजरों से देखता है एक लड़का जो गली महले की लड़कियों को गंदी नजर से देखता है पर जब घर आता है तो अपनी बहन को अच्छी नजर से देखता है अब प्रशन समझो जो लड़का दूसरों की बहन बेटियों को गलत धंग से देखता है वो अपनी बहन को गलत धंग से क्यों नहीं देखता सवाल ये है बताओ क्यों नहीं देखता वो अपनी बेहन को गलत नजरों से क्यों नहीं देखता क्यों नहीं देखता वो तो हर लड़की को देखता पर खुद की बेहन को नहीं देखता गलत नजरों से क्यों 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 कि वो खुद की बेहन है तो वो खुद की बेहन है तो उसे नहीं देखना चाहिए गलत नजरों से ये बात उसे किसने बताई ये मेरी बहन है, सगी बहन है इसे गलत नजरों से नहीं देखना चाहिए लेकन पडोसन की बलड़की है उसे गलत नजरों से देखने का लाइसेंस किसने दे दिया महले, गली, सोसाइटी, इंदौर की और बहन बेटियों को आप गलत नजरों से देखें तो गलत नजर से देखने का आपको लाइसेंस किस ने दिया और आपकी बहन को आप नहीं देखते गलत नजरों से तो क्यों दूसरों को देखते हैं तो खुद की बहन को क्यों नहीं हो खुद की बहन को इसलिए नहीं देखते कि ये सगी बहन है तो ये मेरी बहन है इसको नहीं देखना चाहिए ये बुद्धी तुम्हें किसने दी सवाल यहीं तो किसने दी अब समझो कितना भी नालायक लड़का हो कितना भी दुष्ट हो कितना भी चरित्रहीन हो लेकिन फिर भी वो अपनी बेहन को बेहन की दरश्टी से ही देखेगा ये बाद सही है कि गलत है तो मुझे बस ये बता दो आप लो कि वो अपनी जो सब के साथ गलत नजरें रखता है वो अपनी बेहन के साथ अच्छी नजरें रखा है तो किसने उसे प्रेरित किया कि बेहन को तो अच्छी नजरों से दे किसने प्रेरित किया किसने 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 धर्म ने यही है धर्म और ये जो धर्म है कि ये मेरी बहन है इसके लिए मेरे को गलत विचार नहीं रखना ये जो धर्म है ये धर्म तुमारे भीतर जब तक जिन्दा है तब तक ये प्रछवी टिकी है और जिस दिन तुमारी अंदर का ये धर्म भी मर गया उस दिन प्रचवी रसातल में चली जाएगा इसलिए अपनी बेहन को बेहन कहना ये धर्म तो है लेकिन औरों की बेटियों को भी औरों की बेहनों को भी अपनी बेहन मान लेना ये क्या है यदि आप सब की बेटियों को अपनी बेटी अपनी बेहन मान रहे हैं बेहन बेटी की दरश्टी से देख रहे हैं आपकी दरश्टी दूसित नहीं है तो समझ लेना चाहिए कि आपके अंदर धर्म की मात्रा जादा है जिसके अंदर धर्म जादा है वो सब को अपनी बेहन और बेटी की तरह देखेगा जिसके अंदर धर्म जरासा है वो अपनी बेहन को तो देखेगा पर और किसी को उस नजरीय से नहीं इसलिए हमें जीवन में धर्म को बढ़ाना चाहिए आज जितना भी क्राइम होता है वो क्राइम क्यों हो रहा है अब ये बताओ आदमी दो पांच रुपे के लिए जूट बोलता है दो रुपे के लिए जूट कौन बोल सकता है वो व्यक्ति जिसके पास धर्म है वो या जिसके पास धर्म जरासा है वो शून ये कह सकते हैं जरा सा जीरो परसेंट मतलब कुछ माइनस कुछ परसेंट बताईए यदि धर्म किसी के अंदर है यदि मैं धर्मात्मा हूं मेरे अंदर का धर्म यदि यहां एक लाख रुपे पड़े हो और मेरे अंदर धर्म की मात्रा है तो मेरा धर्म मुझे उस एक लाख रुपे से दूर रखेगा और आपके पास धर्म नहीं है तो वो गंदी बुद्धी आपको कहेगी उठा लो क्या होता है एतनी बेहिमानी तो है ही हम भी हो गए तो क्या बुराई है कुल मिला कर जितना भी आज क्राइम हो रहा है जितना भी जीवन में अशांती आप लोग कहते हैं महराजी पैसा बहुत है शांती नहीं है अरे शांती कहां से आती है धर्म होता है जिसके जीवन में उन्हीं के जीवन में शांती होती है धर्म है तो शांती है, धर्म है तो सम्रद्धी है, धर्म है तो भगरामो विग्रहवान, धर्म है तो भक्ती है, ज्यान है, सब, धर्म ही नहीं, तो कुछ नहीं, इसलिए धर्म जरूरी है, अपने बच्चों को धर्म सिखाओ, बेटा, सत्य बोलना धर्म है, ज्हूत बोलना पाप है दया धर्म का मूल है पाप मूल अभिमान तुलसी दया ना छोड़िये जब तक घट में प्राण दया यही तो धर्म है अच्छा यह बताओ कोई बकरे को काट रहा है और कोई बकरे का इलाज कर रहा है एक आदमी बकरे को काट रहा है और एक आदमी बकरे का इलाज कर रहा है आपके हिसाब से इन दौनों में धर्मात्मा कौन है बोलो एक मुर्गी को मार रहा है और एक मुर्गी का इलाज कर रहा है आपके हिसाब से धर्मात्मा कौन है धर्म किसके पास है एक मचली को मार रहा है और एक मचली को दाना डाल रहा है आपके हिसाब से धर्मातमा धर्म किसके पास जादा है बोलो हाँ यही तो धर्म है जिसके पास धर्म होगा वो कभी मचली की जान नहीं लेगा जान वही ले सकते हैं जिनके जीवन में धर्म अस्त हो चुका है धर्म का सूर्य अस्त हो गया है आप लोग अपने जीवन में धर्म को अस्तना होने दीजिएगा अपने जीवन में क्या अस्तना होने दीजिए धर्म का सूर्य अस्तना हो धर्म को बचा के रखिएगा आज मांस कौन खा रहा है धर्मी या अधर्मी धर्मी क्यों खाएगा आप मेरे सामने मांस परोशिये अंडा मुर्गी, मछली, बकरा बकरी और कहिए महराजी मैं आपको सौ करोड रुपे दूँगा आप ये मांस खालो आप सौ करोड नहीं लाखों करोड पूरी दुनिया मेरे नाम लिख दीजिये तो भी मैं उस मांस को इस परस नहीं करूँगा, क्यों? क्योंकि पैसों से ज़्यादा कीमती मेरा धर्म है, धर्मों रक्षती रक्षिता, मेरा धर्म इस संसार में सी कोई दौलत नहीं है, कोई संपत्ती नहीं है, जो मेरे धर्म को खरीद सके, धर्म जब होता है तो धर्म आपको सबसे स्रेष्ठ बना देता है इसलिए किसी की हत्या करने वाला धर्मात्मा कैसे होगा इसलिए अपने बच्चों को सिखाओ तुमारी अनपढ दादी तुमारी अनपढ नानी तुमसे गाय की सेवा करवाती थी पहली रोटी गाय की कुट्टे की निकलवाती थी वो अनपढ लोग थे हमारे देश में लेकन वो जीव मात्र के प्रती दया का भाव रखते थे चीटी को दाना डाला जाता था आज कुछ लोग चीटीओं पर गरम पानी फेक देते हैं कि हमारे घर में चीटियां बहुत आती हैं महराज क्या करें परिसान हो गए हैं अरे तुमारे घर में चीटियां आती हैं तो ये समझो कि तुम खुश नसीव हो कि कम से कम चीटियां तुमारे घर का आटा खाने तवाती हैं हैं तुम खुश नसीब हो कि तुमारे घर आती हैं हमारे धर्म में हमारी संस्क्रती पक्षियों से लेकर पसुओं से लेकर जीव मात्र की सेवा करना सिखाती हैं इसलिए आप अपने बच्चों को सब पढ़ाओ इंजिनियर बनाओ, डॉंक्टर बनाओ, एडवोकेट बनाओ, पाइलट बनाओ, जो बनाना मरजी बनाओ सब बनाओ पर सब से पहले उन्हें धर्मात्मा बनाओ धर्म का पाठ पढ़ाओ और जो धर्म का पाठ पढ़ेगा वो कभी चोरी नहीं करेगा वो कभी जारी नहीं करेगा चोरी जारी जानते हो पराई औरतों को देखने वाले पुरुष को जार पुरुष कहते हैं जैसे इस्त्रियों को कहते हैं कुलिटा अपने पती को छोड़कर और पुरुषों को देखने लग जाए दोसे कहते कुलिटा और पुरुसों में जो पुरुष अपनी पत्नी को छोड़ के औरों को देखे, पडुसन को ताक जहां करे, वो जार पुरुस कहलाता तो चोरी और जारी, ये सब इन से बचना हो, आप अपने बच्चों को यदि चोरी, जारी, मांस, शराब इन से बचाना हैं तो इस्कूल कॉलेज के भरोसे नहीं बच सकते, धार्म के भरोसे बच सकते हैं इसलिए बच्चों को धर्म का पाच पढ़ाओ, पढ़ाओ, इस्कूल कॉलेज सही है, पर घर में आएं, तो बच्चों को धर्म सिखाओ, बेटा, क्या धर्म हैं और क्या अधर्म हैं धार्म और अधार्म का की पहचान करना सीखिए। है ना। भगवान धार्म की स्थापना करने आते हैं परित्राणाय साधुनाम विनाशाय चदुस्कृताम धार्म संस्थापनार्थाय संभवामी युगे। जब जब हो ये धर्म की हानी बाड़ें असुर अधम अभिमानी तब तब धरी प्रभु विविद शरीरा जब जब धर्म का धर्म पर अत्याचार होता है तब तब भगवान आते हैं और धर्म की स्थापना करते हैं भगवान धर्म की स्थापना करने के लिए कितनी बार आ च अब बताओ कितनी बार कैंये तो अभी तक भगवान तेइस वार आचुके हैं इस कलिख के पार आने वाले हैं कलकी अवतार लेकर के तेईस अवतार भगवान के होचुके हैं 24 वा होने वाला है भगवान के टोटल कितने अवतार हुए है कितने है अभी 23 हो चुके है 23 अब 24 होगा कल्युक के अंत में कौन-कौन से अवतार हो गए भगवान के पहला वतार है सनकादी सनक सनंदन सनातन सनत कुमार दूसरा वतार है भगवान का बाराह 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 वतार किसलिए धारन किया भगवान ने हिरन्याक्ष नाम का एक दैत्य प्रथवी को ले गया तब भगवान ने हिरन्याक्ष कुमार के प्रथवी की इस थापना की तीसरा प्रच्वी किस पर की है साइंटिफिक साइंस क्या कहती है आप जानते हैं प्रच्वी किस पर कि है प्रच्वी किस पर की है हाँ हाँ, अपन सनातनी लोग तो ये कहते सुनते आए हैं कि सेशनाग भगवान के उपर टिकी है, पर साइंटिफिक यह प्रचिवी का आधार क्या है, यह बस सही है कि सेशनाग भगवान, सास्त्र तो हमारी यही कहते हैं अजह हमारे सास्त्र जो कहते हैं सही कहते हैं अब साइंस माने ना माने जब दुनिया कहती थी कि प्रथवी चपटी है हिंदूओं को छोड़ कर सनातनियों को छोड़ कर अन्य जितने भी मजहब और पंथ हैं सबकी धार्मिक पुस्तकों में लिखा हुआ है कि प्रथवी चपटी होती एक सनातनी है हमारा धार्म है हमारे वेद पुरान वर्सों पहले कहते आए हैं हज्जारों सालों से कहते आए हैं कि प्रथवी गोल है और साइंस ने जब रिसर्च किया सेटोलेट से देखा गया तो प्रथवी गोल पाई गई हमारे भागवत जी में पंचम इसकंद में एक सब्जेक्ट ही है भूगोल प्रथवी गोल किसने बताया हमारे वेद पुराणों ने पहली बता दिया जा वेग्ज्यानिकों के पहले अच्छा ग्रह कितने होते हैं बोलो नौ ये बात वेग्ज्यानिकों को अभी पता लगी कुछ वर्स पहले 50 साल कहलो और लो 200 साल कहलो पर हमारे वेद पुराणों में हमारे रिसी मुनी हज्जारों साल पहले से कहते चले आये हैं पंडिच जी सत्व ना भगवान की कष्छा करते हैं तो पहले नौग्रह कि पूजा कराते हैं नौग्रह पहले होते हैं हमारे आँआं वर्सों से सबको पता है ग्रह नौश होते हैं तुमने करोणों muscular के वही पता लगाया कि ग्रह कितने होते हैं तो हमारे वेद पुरान साइंटिफिक है, साइंस की कसोटी पर खरे उतरते हैं, साइंस, साइंस आज पता लगाफा आया है, कि ब्रहसपति प्रचुवी की परिक्रpha प्रचुवी की कि परिक्रमा पूरी करता है। साइन्स आप जानते हों तो बताईए लगभग बारह वर्ष ग्यारह महीने कुछ देने ब्रहस पती कितने साल में प्रथवी की परिक्रमा पूरी करते हैं लगभग पूरा जो अपना क्रम है जो ब्रहस पती है जो पूरे ग्रहों की परिक्रमा पूरी करते हैं वो लगभग बारह वर्ष में ब्रहस पती की परिक्रमा पूरी होती है जो पूरे सार मंडल की परिक्रमा होती है ब्रहस्पती की वो बारह साल की परिक्रमा होती है साइंस को आज पता लगा कि ब्रहस्पती की परिक्रमा बारह साल की है हमारे यहां हमारी रिसी मुनियों को हजारों साल पहले से पता जा कि ब्रहस्पती की साइकल बारह साल में चक्कर लगाती है हमारे यहाँ, इसलिए हर बारा साल में एक बार यहाँ पर कुम्भ लगता है हमारे देश में देखिए कितनी सटीख गड़त है हमारे यहाँ चार कुम्भ लगते हैं पहला प्रयाग राज दूसरा हरिजवार तीसरा उज्यान चौथा नासिक और ये चारों कुम्ब कितने साल में आते हैं? 12 साल में क्यों आते हैं? और ये कोई आज से थोड़ी आ रहे हैं? लाखों साल से चल रहा है तो आपके और हमारे वेद पुराणों के माध्यम से हमारे रिसी मुनियों ने हज़ारों साल पहले जब कोई सैटलाइट नहीं थी जब कोई वेग्यानिकों का नामों निसान नहीं था तब बता दिया ना कि ब्रहस्पती की गड़ना के अधार पर हमारे यहां ये उत्सब होते हैं तो देखो कितना साइंटिफिक है कि ब्रहस्पती का चक्र 12 साल का है तो 12 साल में कुम्म चालू हो जाता है तो दुनिया को जो दुनिया आज आपको बता रही है वही हमारे रिसी मुनियों ने हज्जारों साल पहले बता दिया था बेड़मना ये है कि आप उन वेग्यानिकों की बात तो मान लेते हैं अम मैं आपको इतनी सारी बातें बता कि ये कहना चाहता हूँ कि विज्ञान का अपना कहना होगा, विज्ञान के अपने तथ्य होंगे, पर जो हमारा वैदिक तथ्य है, जो हमारे वेद कह रहे हैं, वो क्या है, जरा समझिएगा, भगवान नारण की नाभी से हुआ कमल, जिस कमल में ब्रह्मा जी प्रगट हुए, वो कोई सामान ये वाला कमल तो नहीं होगा, क्योंकि ब्रह्मा जी का बजन, तो होगा कुछ ना कुछ, तो कमल कोई सामान ये कमल होता तो, उस कमल की नीचे नलिका में, ब्रह्मा जी ने जाकर हज्जारों साल तक खोज की, कि मैं कहां से प्रगट हुआ हूँ, इस कमल की जो नली है, उसका अंत कहां हो रहा, हज्जारों साल ब्रह्मा जी उस नलीका में घूमते रहे, उसके अंत तक नहीं पहुँचे, जो ब्रह्मा जी उस कमल की नलीका के अंत तक नहीं पहुँचे, वो भगवान की नाभी के, कमल के अंत तक ना पहुँचे, वो ब्रह्मा भगवान के अंत तक कैसे पहुँच सकते हैं, वो भगवान की नाभी से जो कमल निकला, वो कमल में पंखुडियां हैं, कितनी पंखुडियां होती हैं कमल में, बहुत सारी होती हैं, उन कमल की बहुत सारी पंखुडियों की एक पंखुडिय में ब्रह्मा जी बैठे हैं समझों उसे कमल की बहुत सारी पंखुडियों के एक पंखुडी में कौन बैठे हैं जोर से ब्रह्मा जी उस एक कमल की पंखुडी पर ब्रह्मा जी ने बैठ कर और स्रश्टी की उसी कमल की एक पंखोडी पर प्रचवी रखी हुई है जिसे सेश भगवान पानी में रहते हैं तो पानी सेश भगवान चाता बनके भगवान की उपर तने है तो वो भगवान की नाभी से कमल निकला और कमल जाकरके सेश भगवान के उपर यू दिखता है तो वो पूरा का पूरा कमल किसकी उपर हो गया भगवान सेस के उपर तो इस आधार से कहा जाता है कि प्रचवी सेसनांग भगवान के उपर है जबकि सेसनांग भगवान के उपर कमल है उस कमल पर ब्रह्मा जी है और ब्रह्मा जी जिस कमल पर बैठे हैं उसी कमल की एक पंखुडी पर ये प्रथवी रखी हुई है कैसे अब आप एक बाल्टी पानी भरना प्रटीकल करके बता देता हूँ आप एक बाल्टी पानी भरना अपने घर में और ये गोलाब की पंखुडी है आप कमल की पंखुडी भी ले सकते हैं आप एक काम करना ये देखो कमल आप गुलाब की पंखोडी एक वालटी पानी भरना और उस एक वालटी पानी में ये गुलाब की पंखोडी डाल देना और इसमें डालने के वाद एक माटी का जरा सा गोला बनाना छोटा सा और उस माटी के गोले को वापिस पंखोडी पर डाल देना तो पानी पर बिल्कुल सुव्यवस्थित रहेगा के नहीं हाँ या ना बोलो हाँ और कमल की पंखुडी यदि होगी तो थोड़ा और बड़ा माटी का गोला बना सकते हैं आप वो बिल्कुल सुरक्षित रहेगा जैसे माटी का गोला जरा सा हम लोगों ने यह देखो यह इतना सा गोला बनाया आपको दिखीगा भी नहीं यह जरा सा गोला मैंने माना की यह पंखुडी का है पर माटी का मालो माना की यह माटी का गोला मैंने इसमें रख दिया और इसको पानी में डाल दिया तो बताओ यह डूब जाएगा क्षाल के तैरेगा जोर से तैरेगा जैसे कमल की पंखोडी पैजरा से माटी का इसके कड़ सबस्क्रान पीरल करने प्रकार वो कैसे कमल पर ब्रह्मा जी भी इस प्रचवी का आधार वही कमल की पंखुडी है, और उस कमल की पंखुडी का आधार भगवान नारायन है, उस सब का आधार कौन है, सब का आधार कौन, इसलिए राम चरित मानस में लिखा है, ब्रह्म, हांड, निकाया, निर्मित, माया, रॉम, रॉम, प्रतिवेद कहें, भगवान के एक रॉम में, अब साइंस भी तो यही कहता है, कि कितनी सारी गैलक्सियां, कितनी आकास गंगाएं, जितना विज्ञान ने पाया है वो एक कण है विज्ञान भी तो मांता है और वही हमारे सास्र हजारों साल से चिला रहे है कि भगवान के एक रौम में अनेक अनेक ब्रह्मांड लटक रहे है अनेक ब्रह्मान तो उस प्रचवी को अच्छा भगवान कहा है छीर सागर पर तो भगवान अलग है भगवान से कमल अलग निकला उस कमल पर अब आप कहेंगे यह जो सागर है सुनो यह जो सागर है ना यह हिंद महा सागर है यह प्रशान्त महा सागर है यह वो सागर नहीं है जिसमें भगवान विराजते हैं भगवान कौन से सागर में विराजते हैं बोलो मरी माँ छीर सागर तो छीर सागर अलग है तो हिरन्याक्ष नाम के राक्षस ने प्रच्वी डुबादी पानी में तो वो सागर अलग है अलग बहुत बड़ी ये ब्रह्मान इतना नहीं जितना हम देख रहे हैं बहुत बड़ा है साइंस भी मानता है बहुत विशाल है कोई अन्त ही नहीं है अनन्त है इसलिए भगवान का एक नाम है अनन्त हरी अनन्त हरी कछा अनन्त तो भगवान की ये प्रच्वी हिरन्याक्ष ने छिपाई तो जिस हिरन्याक्ष को मार कर भगवान ने प्रच्वी को जहां की जहां स्थापित किया उनका नाम है बाराह भगवान, बोलिये बाराह भगवान के जयुँँद। तीसरा अवथार है स्री नारच जी। कख्षप अवथार जो मंदरा अचल परवत को थामने के लिये हुआ। अकक्षप बारहवा धनवंत्री तेरहवा मोहनी फिर नरशिंग भगवान वामन फिर परुषराम जी फिर 17 वे ब्याजी 18 श्री राम 19 वे बलराम जी 20 वे स्री क्रिश्ण 21 वे वुद्धा अवतार 22 वे हरी अवतार 23 वे हंस अवतार 24 वे होंगे कल की अवतार अब आप कन्फ्यूज हो रहे होंगे, महराज जी इतने सारे अवतार भगवान के हम किस की पूजा करें, कोई हनुमान जी की पूजा करें, कोई कहे मैं हनुमान जी की पूजा करूं, की संकर जी की पूजा करूं, की दुरगा मैया की पूजा करूं, की गडेश जी की पूजा करूँ कि राम जी की पूजा करूँ कि कृष्ण जी की पूजा करूँ मैं नारण की पूजा करूँ कि हरी की पूजा करूँ कि विश्णू की पूजा करूँ मैं किसकी करूँ आज का आदमी बड़ा कनफ्यूज है, इतने सारे मंदिर, इतने सारे नाम किस की पूजा करें, है नहीं, आप किन की पूजा करते हैं, कनफ्यूज है नहीं, कोई पंडित जी कहते हैं, कोई गुरू जी कहते हैं, राम की पूजा करो, कोई गुरू जी कहते हैं, कृष्ण की प यह बड़ी हैं दरुगा जी की बूजा करो अब गुरुजी कहके चलले के पर आप और से किसकी बुजा करें जो वाता है वह पर और सियंगे ऑड़ा कम कहा हम किसकी क्या हो यह इंद्वाज पर इनद्व में रोज कोई न Вас आपको कछा सुनाने आते हैं और सब महापुरुष हैं, सब की बाते हैं, सत्थ हैं, जोई झूट नहीं कहता अब इसे समझें कैसे, देखो आज हम किलियर आपको समझे हैं और सदा के लिए समझे हैं ताकि आप सब का आनंद लो पर confusion ना हो आपके जीवन में मैं आपको ये सवाल कल प्रशनोत्री में किसी भाई ने सवाल पूचा था इसलिए मैं आज इसका उत्तर आपको सबके साथ सबके सामने दे रहा हूँ ताकि ये confusion किसी को ना हो हमारे सनातन को लेकर बहुत लोग सवाल खड़े करते हैं कि आपके यहां तो बहुत सारे भगवान हैं बहुत सारे देवी देवता हैं कनफम ही नहीं हो पाता किसकी पूजा करें आओ कितने लोग के लिए सुनना चाहते हैं सबजेक्ट को कौन लोग इस पश्टी करन चाहते हैं सब्जेक्ट का सब्चाहते हैं सुनो आपने बुलाया है सुनाने के लिए सुना रहे हैं यह दाज सुनाएगा सुनो पहले समझो पहले हनुमान जी से सुरू करते हैं मैया धन्य हो मिरी मा हर दस मिनट में वाटसेप चेक करती है मेरी मा किसका आया किसका आया धन्य वन्य सुनो सबसे पहले हनुमान जी को समझते हैं बताओ हनुमान जी कौन है हनुमान जी कौन है भगवान शंकर हनुमान जी और संकर जी ये दो नहीं हैं ये दौनो एक है हनुमान जी सदा किसकी पूजा करते हैं राम दुवारे तुम रखवारे राम जी के दुवार पर कौन खड़े हैं स्री हनुमान जी तो हनुमान जी कौन है जोर से बोलो किरपा करहूं गुरू हे हनुमाण जी, आप गूरुदेव की नाई किरपा करो और जितना प्रेम आप करते हैं,राम जी से वो प्रेम की भिक्षा हमें भी दे दो कि हम भी प्रेम करपाएं,राम जी से हनुमान जी के मंदिर में जाकर क्या मांगना चाहिए जैसा प्रैम प्रभु आप करते हैं स्री राम जी से आप प्रैम को जानने वाले हैं है स्री हनुमान जी हमें भी हम भिखारी को भी प्रैम की भिख्षा दे दो हमें क्या दे दो हमें क्या दे दो हनुमान जी से क्या मागना है हनुमान जी प्रैम देते हैं जब तक हनुमान जी प्रैम नहीं देंगे तुलसीदास जी को प्रैम किस ने दिया तुलसीदास श्री गोश्वामी स्री तुलसीदास जी को राम तक किस ने पहुँचाया श्री हनुमान जी ने हनुमान जी नहीं कहा था चित्र कूट के घाट में भई संतन की भीड तुल सिदा से चंदन घिसें और तिलक हाँ किस ने कहा था तोता बन कर श्री हनुमान जी तो राम जी से मिलना हो तो श्री हनुमान जी तो हनुमान जी कौन है भगवान तक पहुंचाने के एजेंट है सब को पकड़ पकड़ के कहा ले जाते हैं चलो राम जी के पास चलो राम जी के पास चलो तुमारा भी कल्यान हनुमान जी हम सब का कल्यान चाहते हैं हनुमान जी राम रसायन तुम्हेरे हनुमान जी के पास एक दवाई है जिसको पिला दें वो राम का हो जाता है ऐसा रसायन है हनुमान जी के पास राम रसायन तो हनुमान जी के मंदिर जाओ तो राम की भिक्षा मांगो किसकी चलो समझ में आगे अब चलो संकर जी के पास चले संकर जी कौन है ज़र संकर जी का परचे कराओ आप हमें कासी में जब कोई मरता है तो कहा जाता है के उसकी मुक्ति हो जाती है कासी की धरती में जो मरेगा उसकी क्या होगी पर ये बताओ के कासी में मरने वाले को मुक्ति देता कौन है कौन? कौन? संकर जी? ना? संकर जी मरने वाले व्यक्ति के कान में जाकर बोल देते हैं धीरे से राम कासी में मरने वाले आदमी इस्त्री के कान में संकर जी क्या बोलते हैं? ये बात हम नहीं कह रहे हैं गोश्वामी जी कह रहे हैं लिखा है मेरे संग बोलो जासु नाम बल शंकर कासी देत सवहिसम गति अविनासी जिस नाम के बल पर संकर जी कासी में मरने वाले को मुक्ति देते हैं उस राम की शर्ण में चलो थीक हैं संकर जी सदा वसंतम हर्दयार विन्दे हाँ संकर जी के हीर्दय Drama में नाचे जोगी मतवाला अलग निरंजन खड़ा पुकारे देखूंगा कौशल्या का लाला संकर जी आए हाँ संकर जी भगवान राम से प्यार करते हैं किस से प्यार करते हैं अब संकर जी का कोई भक्त है तो संकर जी का भक्त संकर जी के भक्त को संकर जी क्या कहेंगे जब आप संकर जी के पास जाएंगे तो संकर जी आपको गोद में उठाएंगे और गोद में उठाके ले जाकर प्रभू श्रीमन नारण के चरणों में डाल देंगे यह प्रभू आपका भगताया या तो आप डारेक्ट जाओ या इंडारेक्ट जाओ वाया संकर जी के माध्यम से पहुँचना कहा है सब को वहीं पहुँचना आप और सुनो गडेश जी कौन है गडेश जी कौन है आप कहते हैं भगवान शिव के पुत्र हैं माता गौरा के पुत्र हैं ब्रह्म्ह वैवर्त पुरान के अनुसार गडेश जी भगवान स्री कृष्ण के के ही अवतार हैं भगवान स्री कृष्न के ही अवतार हैं गड़ेश जी भगवान के ही अवतार स्री गड़ेश जी अब और सुनो भगवान नारायन में तीन रूप बनाए ब्रह्मा विश्णू और महेश ये तीनों का काम अलग-अलग है क्या क्या काम है बिजली एक होती है पर एक ही बिजली तीन फेसों में डिवाइड हो जती है थ्री फेस थ्री फेस इसलिए ताकि वो आपके घर की विवस्था समाल सकें AC, Cooler, Pankha थ्री फेस से चलते हैं तो थ्री फेस जरूरी है बिवस्था के लिए एक बिजली तीन भागों में डिवाइड हो गई फेस वन, फेस टू, फेस त्री उसी प्रकार एक भगवान, स्रीमन, नारैन तीन भागों में डिवाइड हो गए ब्रह्मा बनके सरश्टी उत्पन्य करते हैं विश्णू बनकर पालन और शिव बनकर संगार ये व्यवस्था के लिए वह तीन हो गए हैं हैं, हैं, हैं एक, हैं, एक बन गए कितने? तीन किसके लिए? व्यवस्था के लिए ठीक हैं? अब राम जी और कृष्ण जी कौन कौन हैं ये? राम और कृष्ण कौन है ये बताओ राम जी और कृष्ण जी में बड़े कौन है मैय जोर से बोलो मेरी माँ कौन कौन राम जी बड़े है तो कृष्ण जी छोटे है मेरी मा को बड़ छोट कहत अपराधू छोटा बड़ा कहना और मानना ये अपराध है छोटा बड़ा कहना और मानना क्या है राम जी ही कृष्ण है और कृष्ण जी ही वह भगवान नारायन 24 सबतारों में जो प्रगट हुए उन 24 अवतारों में 20 वा अवतार भगवान श्री कृष्ण का है और 18 वा अवतार भगवान श्री राम का है वह एक ही वही नर्शिंग भगवान बने वही वामन भगवान बने वही धनवंतरी वही मोहनी वही कक्षप वही राम वही कृष्ण अनेद रूप रूपाय विश्णवे प्रभु विश्णवे तो भगवान कितने हुए total सबको जोड़के कितना हुआ जोड़ से राम जी प्लस क्रिष्ण जी प्लस सिव जी प्लस हनुमान जी प्लस गड़ेश जी बराबर बराबर एक ये गड़ सही है कि गलत है क्योंकि सब एक ही तक्त्व है जैसे माटी से घड़ा माटी से सुराही माटी से चिलम माटी से अन्यक खिलोने सब अलग अलग नाम अलग अलग रूपों में है पर है सब में माटी उसी प्रकार भगवान कभी दो थे ही नहीं भगवान एक है जो भगवान शिव की पूजा करता है भगवान शिव की पूजा करने का फल क्या है बोले भगवान की भक्ती करने का फल है कि भगवान कृष्ण के चरणों में प्रेम हो जाना जो भगवान शिव की उपासना करता है उसी के हिर्दय में भगवान कृष्ण के प्रती प्रेम जागता है इसका एक बड़िया उदाहरण मैं आपको दू नरसी जी को कितने लोग जानते हैं जो जानते हैं वहाँ तुठाओ मैया आपके पडोस में रहते थे क्या अचा यहीं एमार्टन वे रहते है नरसी जी नरसी जी की बहुजाइए ने नरसी जी को घर से निकाल दिया आप लोगों ने ये कछा सुनी हैं कई बार बस आपको वहाँ ले चल रहा हूं जहां आपका ध्यान नहीं जाता सुनो मैया ओ भागी जा रही हो मैया यहां भी तो देखो इतनी लेट क्यों हो हाँ वैटो जल्दी कल समय से आना मेरी मा लेट आओगी फाइन लगेगा एक घंटा कीर्टन करना है अब आप लोगों को घर जा कि लेट आने की सजा स्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी हे नाथ नारया एक घंटे तक सुनो नर्सी जी की भौजाई ने घर से निकाल दिया नर्सी जी को नर्सी जी जंगल में गए वहाँ एक शिव जी का मंदिर था तो सिव जी पर जाकर के वो पड़ गए गिर गए शिव लिंग पर उनका माठा था और पड़े पड़े साथ दिन बीत गए बिना खाए बिना पानी पिए मूर्चित पड़े रहे नर्सी जी संकर जी वहाँ से गुझ्रे संकर जी ने एक भगत पड़ा है प्रगत हो गये begins सी जी कुछ मांग लो बेटा मेरे KAR加 अब ओ कुछ देना है तब नर्सी जी ने कहा नर्सी जी ने संकर जी से क्या मांगा कि हमें और कुछ ना चाहिए राधा कृष्ण का दर्सन करा दो हा या ना यbewाश सही है कि जोटी है तो शंकर जी से क्या मांगा कि हमें राधा कृष्ण का दर्सन कराओ संकर जी बोले ठीक है संकर जी नरसी जी को ले गए और जहां भगवान विराजते हैं गौलोग धाम में जहां नित्य उनकी रास लीला चलती है वहां ले गए भगवान कृष्ण ने संकर जी का स्वागत किया बोले ना चाओ ये कौन है प्रभू ये आपका भगत है पर यहां आपका दर्शन करने आया है तब भगवान ने अपने रास का दर्शन कराया नरसी जी को अपनी घुंगरू उतारके नरसी जी के पाव में बांधी और कहा जब तुम केदार राग गाओगे तो मैं सदा तुमारे पास आया करूँगा जो तुम मांगोगे तुम्हें दिया करूँगा तो संकर जी को प्रसन्य करने के बाद नरसी जी ने क्या मांगा भगवान स्री कृष्ण का दर्शन और संकर जी ने करा दिया तो संकर जी के पास जाने वाला भक्त भी अंत में वो भगवान संकर जी या आप कहो के हमें कृष्ण के पास जाना है या तो भगवान संकर ही उठा कर तो में भगवान स्री कृष्ण के चरणों में ले जाएं कुल मिलाकर भगवान तक पहुचाने के लिए ये व्यवस्था है मूल तत्व में भगवान एक ही है वह राम वह कृष्ण अच्छा राम जी कौन है राम जी कौन है राम जी कौन है किन का अवतार है राम जी भगवान नारायन मेंस हरी ही राम बन गए भगवान नारायन कौन बन गए हरी मतलब हरी मेंस राम और भगवान नाराण स्री कृष्ण बन गए क्या बन गए वही है तो राम और कृष्ण दोनों कौन है साक्षात भगवान भगवान श्रीमन नारायन तो जब आप शरीमन नारान कहते हैं, जब आप राम कहते हैं, जब आप कृष्न कहते हैं, तो आप सब कुछ कह लेते हैं, फिर कुछ कहने की जरूरत नहीं, जब आप इनकी शरन में आ गए, तो सब खुश, है न? संकर जी भी सदा हिर्दय में भगवान का अब समस्य ही महराजी हम दुरुगा जी के भक्ते हैं अब हमारा बताओ हम क्या करें हम तो जमाता दीवाले हैं दुरुगा जी श्री मन नाराण में श्री कौन है आप बोलो श्री मन नारायन बोलो श्री मन नारायन, आप बोलो श्री कौन है, इसमें श्री है न, श्री मन, श्री कौन है, श्री कौन, श्री कहते हैं माता लक्षमी को, श्री कौन है, वह माता लक्षमी ही राधा है, वह माता लक्षमी ही सीता है, वह लक्षमी ही दुरगा, काली, महा काली, भद्र काली शिव कौन है शिव भी नारान तत्व है जब शिव नारान तत्व है तो पारवती कौन हो ही पारवती लक्षमी तत्व हो गई और वही पारवती दुरगाकाली महाकाली भद्रकाली जो नवरात्री नौ देवियां है ये कौन है जब भगवान कृष्ण ने माता देवकी के गर उसे जनम लिया यशोदामानेक बेटी को जनम दिया था जब स्री कृष्ण को रखकर वसोदेव जी यशोदामा की बेटी को लेकर आए और जब कंस ने उस बेटी को पत्थर पर पटकना चाहा तो वो हाथ से छूट कर कहा चली गई आकास में और कितने हाथ धारण किये अश् महा दुर्गा कहलाएं तो दुर्गा किसकी बेटी होई माता यशोदा की विंध्य वासनी मैया को जानते हैं आप कंस ने जिस कन्या को पत्थर पर पटका देवकी की बेटी समझ कर वो कंस के हां से छूट कर आकास में गई और अश्ट भुजा धर के कहने लगी मूर्क तु मुझे क्या मारेगा तुझे मारने वाला प्रगट हो गया वह विंध्य चल परवत में जाकर विराजी आज विंध्य वासनी मैया के नाम से उन्हें जाना जाता है तो वह देवी कौन है यशोदा मा की पुत्री वह कौन है माया कौन है लक्षमी स्वरूपा तो दुरगा काली महा काली सब जब आपने श्री मनारन कह दिया तो सारी देवियां श्री कह दिया तो राधा को भी प्रणाम हो गया सीतामा को भी प्रणाम हो गया लक्षमी को भी पारवती को भी और जितनी देवियां है सब का प्रणाम श्री मन नारण कहते ही सब को प्रणाम हो गया, सब का आदर हो गया इसलिए श्री मन नारण कहते ही सब हो गया वह नारण में राम भी आ गए क्रिश्न भी आ गए, ब्रह्मा विश्न महे सब आ गए हाथी के पाउ में सब के पाउ आ गए हाथी के पाउं से फिर बढ़ा किसी का पाउं अब आप किसी आप संकर जी के मंदिर जाओ तो यही कहो के हे प्रभू हम आप जिनको इष्ट मानते हैं कोई राम का पुजारी कोई कृष्ण को इष्ट माने कोई राम को माने हे प्रभू हमारे इष्ट के चरणों में हमारी प्रीती बढ़ है हमारा प्रेम बढ़ है यही मांगना चाहिए ठीक है? यह 24 अबतार भगवान के ब्यास जी ने 17 पुराण लिखे पर शांती नहीं मिली तब भागवत जी की रचना की नारज जी के कहने से मैं दासी पुत्र था भगवत कृपा से मैं ब्रह्मा पुत्र बना और महा भारत से आपने शुरुवाज की भागवत जी की महा भारत आप कितने लोग महा भारत पढ़ते हैं? कितनों के घर में महा भारत है? जिनके घर में है वो हाथ उठाएं नहीं पुष्टक वाला महाभारत नहीं सास वहु वाला महाभारत तो होगा पुष्टक वाला महाभारत नहीं पढ़ती हो इसलिए सास वहु वाला होता है यदि वो वाला पढ़ लेती हैं तो सास वहु वाले से बचे जाती है लेकन हमारे हिंदू धर्म में कितनी गलत मान्यता ये है कई लोग कहते हैं कि घर में महाभारत नहीं रखना चाहिए महाभारत रखने से घर में महाभारत होता है कितनी मूर्खता भरी बात है अरे जो महाभारत घर में रखते हैं और महाभारत का पाठ करते, पढ़ते लिखते हैं, समझते हैं, वो हर महाभारत से बच जाते हैं, लेकन अज्ञानवस लोग ऐसी mentality बना रखे हैं कि रखने से महाभारत होता है, आप के घर में बताओ, जिठानी दिवरानी का महाभारत हो रहा है कि नहीं, बोलो हा, मैया, ओ मेरी मा, सुन रही हो मेरी मा, पीछे वाली मैया, सुन रही हो, नहीं, सुनो, ये बताओ, महाभारत, क्या टाला जा सकता था, महाभारत टाला जा सकता था, कि नहीं, महाभारत रुक सकता था, कि नहीं, हाँ, यदि रुकता तो कौन था, रोकने वाला, कौन, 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 भगवान तो रोकने के लिए गय थे, शांती दूत बन कर, दुरियोधन को समझाने के, भईया, महाभारत ना लड़, तेरा ना सो जाएगा, नहीं माना, पांच गाउं दे दो, पांड़मों को रहने के लिए, बोला, सुई की नौक बराबर भी, मैं, नहीं दूँगा, जो सुई की नौक बराबर भी, नहीं देता, वो मरा तो सुई की नौक बराबर भी लेकर नहीं गया, लड़ाई जगडा सुई की नौक बराबर का है, और लेकर जाना कुछ भी नहीं है, यहीं सच्चाई है, दुरियोधन, दुरियोधन कैसा था, लालची, रावड कैसा था, रावड था, कामी, रावड था, जोर से रावड था, कामी, और दुरियोधन था, लोभी, चाहे काम हो, चाहे लोभ हो, दौनों हानी कारख रावड का नास किस ने किया, अपनी पत्नी में खुस होता, तो मनास क्यों होता, अपनी पत्नी के अत्रिक्त भी वो ताक ज्ञां करता रहता, सरवनास हो गया, समझो जो कर रहे हो तो समझ लेना रावड का इतिहास देख लो रहा ना कोई कोल रोवनी हारा रावड मरा तो रोने वाला एक लख पूत सवा लखनाती जिसके घर पर दिया ना बाप के की एका दंड पूरे कुटम खांदान को उठाना पड़ा एक आदमी की गलती का परिणाम कई बार नेरपराद जनता को भी भोगना पड़ता है राजा की गलती प्रजा भोगती है और इसका ज्वलन तो दाहरन है रावड रावड की गलती थी अच्छा बचाओ इस केस में मेघनात की क्या गलती थी इस केस में कुम्ह करन की क्या गलती थी? थी? अही रावड मही रावड की क्या गलती थी? कोई गलती नहीं थी आम जनता जो लंका की जनता युद्ध में मारी गई उनकी क्या गलती थी कोई गलती रावड के एक लाख बेटा थे एक लाख बेटों की क्या गलती थी गलती बाप की थी बाप मींस एक लाख बेटों का बाप रावड एक की गलती का परिणाम खा में आजा सब को भुगतना पड़ा इसलिए घर का बड़ा मुखिया यदि गलत कदम उठाए गलत निरने ले तो उसके गलत निरने का सिकार उसका फूरा कुटम खांदान हो सकता है इसलिए मुखिया को चाहिए के वो सही निरने लेना सीखे में घनात की कोई गलती नीची बेचारा मारा गया रावड की गलती के कारण इसलिए गलतियां करने से बच्छो खासकर रावड जैसी गलतियां ना हो इसलिए हमारे यहां राम जी ने चरित्र का निर्मान किया है राम चरित्र सुनवे कारसिया चरित्र हो तो मेरे राम जैसा चरित्र हो पराई इस्त्री की तरब ना देखो राम जी के पास भी पराई औरत आई थी नाम था सूप नखा पर राम जी ने सूप नखा को देखा भी नहीं देखा और रावड के सामने माता सीताई तो ठाकर ले आया ये रावड का चरित्र था और राम जी का चरित्र था कि सूप नखा आई तो माता कहके संबोधित कर रहे हैं तुम हमारी मा हो पर आई यौरत तो मा ही होती है राम जी का चरित्र कितना स्रेष्ट है हमें केवल पढ़ना नहीं है रामायण हमें उसे शरितार्च करना जीना है महाभारत कास आप लोग पढ़ते होते तो आपके घर का महाभारत रुक जाता अच्छा मैय आप लोग बाहर भी बैठी हो अच्छा अब आज आ रही हैं चलो आप सुन रही हो या सुन रही हो अच्छी बात सुनो एक बात बताओ दुरियोधन को इतना लोभ था के अपने हस्तिनापुर के सिंगहासन के सिवा वो युदिश्ठिर जी का सिंगहासन था इंद्र प्रस्थ जो दिल्ली कहलाता है आज बटवारा हुआ था ना दौनों का तो जो ध्रतराष्ट थे वो बटवारे में पांडवों को बंजर भूमी दिये थे इंद्र प्रस्थ बाद में उसको उपजाओ बना कर उनकी मेहनत ने और सुन्दर सा बनाया दुरियोधन गया तो देखा बड़ा गजब है तो जुआ खेल के उसने सब जीतने का सड़यंत्र रचा और अपनी संपत्ती में प्रसन नहीं था वो औरों की संपत्ती हडपना चाहता था और जब जरुडस से जादा आदमी लोभी हो जाता है तो उसका लोभ उसका सरवनास कर देता है जैसे की दुरिय जैसे की आप लोग कई वार अपने भाई की संपत्ती हडपना चाहते हैं जो हडपना चाहते हैं उनका कह रहे हैं सबका नहीं जो लोग अपने भाई की संपत्ती हडप लेते हैं भाई का भी कबजा कर लेते हैं जमीन जाजाए तो एसों का सरवनास ही ऑप्सन है दूसरा को कोई नहीं आज नहीं कल कल नहीं परसो हां इस्वर के घर थोड़ा देर है God मिल्स ग्राइंड श्लो बट शियौर थोड़ा देर लगती है पर इस्वर के घर अंधेर नहीं है थोड़ा चक्की चलती है धीरे-धीरे गैहूं पीस्ती है पिस्ता जरूर है टाइम लगेगा नतीजे आई है बचके रहना रे बाबा जब भगवान अपना हिसाब करने बैठेंगे पाई पाई का हिसाब होगा दुरियोधन का हिसाब हुआ तो आग लगाने वाला कोई ना बचा पिंड़ दान देने वाला कोई ना बचा हाँ जिन से लड़े उन्होंने पिंड़ दान दिया मतलब धर्मराज युदिष्ठिर ने इसलिए अती कभी ना करना बंदे इती तेरी हो जाएगी बिन पंखों के पक्षी जैसी गती तेरी हो जाएगी अती ना करना अती सरवत्र वर जाए अती करदी दुरियोधन ने भगवान की भी बात नहीं मानी उसों दुष्ट ने इसलिए बड़ों की बात मानो लोब जरुरस से जादा ना राम इतना दीजिये जामे को तुम समाए मैं भी भूखा ना रहूं साधू ना भूखा जाए जो है बहुँच है ये मान कर हमें हर हाल में प्रसन रहना चाहिए समझ रहे हो मिरी मा हाए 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 आप लोगों के पास जितना है उतना भी लोगों के पास नहीं है लेकर आपको अपना कम लगता है औरों का जादा लगता है अरे उसके पास बहुत ना जी जो आपके पास है बहुत है मेरी मा संतोस है तो सब कुछ है संतोस नहीं खुछ नहीं है इसलिए महा भारत का युद्ध हुआ महा भारत के युद्ध में निन्यानवे कौरव मारे गए दुर्योधन की जंगा भीम भाईया ने चोड़ दी और भीम भाईया को अच्छा एक वाद बताव महा भारत के युद्ध में धर्म हुआ था की अधर्म हुआ था जोर से ये युद्ध धर्म युद्ध था की अधर्म युद्ध था क्या था क्या था धर्म युद्ध धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे धर्मक्षेत्र था और धर्म युद्ध था धर्म के युद्ध में अधर्म अभी हुआ है युद्ध का नियम था गदा युद्ध का नियम होता है कि गदा का प्रहार जांग के कमर के नीचे नहीं करते हैं गदा का प्रहार कहानी करना है युद्ध में कमर के नीचे मतलब जांगों में गदा नहीं मार सकते ऐसा युद्ध काई। अब प्रश्न यह खड़ा हुआ। वहां बल्रामजी आ गये ॅ दि बल्रामजी ने आकर कहा यह युद्ध कैसा है गलत वुद्ध हो रहा है। का नियम है कि जांघ में आप गदा नहीं मार सकते और भीम तुम गदा जांग में मार रहे हो ये तो कपड़े उतार कर मेरी जंगा में मेरी गोद में बिठा दो क्या ये धर्म था जब इसने अपने जीवन में धर्म का कोई काम नहीं किया तो अधर्मी को अधर्म से मार देना ही धर्म है इसने कोई धर्म किया होता तो हम भी इसके साथ धर्म करते जब आपने धर्म नहीं किया ये कौन सा धर्म था भरी सभा में किसी ये कबला नारी को आप पकड़ कर बाल लेकर आएं और कहें किसके कपड़े उतार कर मेरी गोद में बिठा दो ये कौन था ये देवर था और दरापदी कौन था बवजाई भावी थी भावी हमारे यहाँ मां समान होती है मां के जैसी होती है और ये अपनी भावी को अपनी गोद में बिठालना चाहे रहा है ऐसा धर्मी है और आप इसके लिए कह रहे हैं कि धर्म धर्म उनके लिए होता है जो धर्मात्मा होते हैं महा भारत में बहुत लोग अधर्म से मारे गए उनमें एक दुरियोधन था दान वीर करण भी अधर्म से मारे गए आपको पता है जब उनके रच का पहिया नीचे धस गया तो वो रच का पहिया उठाने के लिए गए तो भगवाने का बान चलाओ इसे मार दो और जब मारने के लिए बान उठाया तो अरजुन ने कहा प्रभू ये तो अधर्म है वो रच से नीचे है पर युद्ध का नियम है कि जो युद्धा अपने रथ से नीचे हो उस पर प्रहार नहीं करना आप क्यों करा रहे हैं भगवान बोले ये कर्ण जिसने अभी मन्यू को वो भी तो रथ के नीचे था उसके हाँच भी खाली थे अस्तर सस्तर से एक युद्धा से एक युद्धा ही युद्ध करेगा पर उस एक युद्धा से ये साथ साथ आठ आठ युद्धाव ने युद्ध किया एक साथ लड़े क्या ये धर्म था जब इन्होंने धर्म का कोई पालन नहीं किया तो इनके लिए कोई धर्म नहीं, अधर्मी को अधर्म से मारना ही धर्म है, अधर्मी तो जैसे मरे बस मार दो, यही धर्म है, इसलिए मार जीए, भरी सभा में कर्ण ने कहा चा, अधरवपदी, तेरे पांच-पांच पती हैं, छटा हमें बना ले तो क्या भी गड़ जाएग जैसे पाच वैसे ही छै ये किसने कहा करण ने क्या ये धर्म था क्या किसी इस्त्री के लिए ऐसे शब्दों का प्रयोग ये धर्म है जब इन्हों ने धर्म का पालनी किया तो इने के लिए क्यों किया जाए मार दिया गया तीसरे हैं गुरू द्रणाचारी गुरू द्रणाचारी का बेटा अश्वत्थामा मरा नहीं था लेकन युद्ध में गलत सूचना फैला दी गई कि अश्वत्थामा मारा गया धर्म राज उदिष्ठिर को भगवान ने बोला कह दो अश्वत्थामा मारा गया जबकि अश्वत्थामा नाम का हाथी मारा गया था ना कि अश्वत्थामा पर फैलाईगी ख़बर विश्वास नहीं हुआ गुरु द्रणाचार को कहा युदिश्थर बोलेगा तो भगवाने का बोल दो तो उन्होंने कह दी अश्वत्थामा मारा गया अश्वत्थामा नरो गया के हाथी मारा गया यह आप संग जो अब उन्हें ने इतनी सुना स्वाथ्थामा नरोवा कुंजरोवा सुना नी हथ्यार नीचे डाल दिया द्रश्ट जुन्य ने जाकर गुरुद्रोणाचार जी का सिर काट दिया अधर्म से मारे गए यह अधर्म से क्यों मारे गए यह गुढकि इन्हों ने चक्रव्यू बसाया और उसे बड़ी दरिंदगी से मार डाल छोटा सा बालक था चक्रव्यू में घुसणा तो सीखा था अब इचारेने निकलना नहीं सीखा था घुसके रह गया और मारा गया ये गुरु जी है इन्हें तो कहना चाहिए था कि योध्धा एक से एक योध्ध करो तुम सब क्यों तूट पड़ रहे हो और तो सब ठीक है जब अभिमन्यू मर गए तो मरे हुए अभिमन्यू के सिर पर लाथ किसने मारी थी मर जाने के बाद तो दोस्मनी खतम हो जानी चाहिए पर जयद्रत दुरियोधन के जीजा उसने अभिमन्यू के मरे हुए अभिमन्यू पर उनके सिर पर पादप्रहार लाथ मारी और अभिमन्यू का अपमान किया क्या इस अपमान को ये रोकनी सकते शेके जो पाप को संरक्षित करते हो जो पापियों के लिए चक्रव्यू करते हो पापियों को बचाने के लिए ऐसे अधर्म के साथ देने वाले गुरु द्रोणाचार ही क्यों ना हो अधर्म का साथ इन्हों ने दिया तो मृत्यू भी इनकी अधर्म से ही होगी इन्होंने कौन सा धर्म किया और महा भारत का युद्ध पूरा हुआ महा भारत में जीत किसको मिली पांडव या कौरवों को अच्छा बताओ पांडव क्यों जीत गए क्योंकि पांडवों के सार्थी कौन थे पांडवों के सलाहकार कौन थे जिनकी गाड़ी भगवान चलाते हैं जीत उन्हीं की होती है अब आप देखलो कि आपकी गाड़ी कौन चला रहा अच्छा महाभारत की एक छोटी सी बात में आपको समझाऊंगा अपने आपको अपडेट समय समय पर करते रहना चाहिए अच्छा एक बात बताओ महाभारत में एक व्यक्ती है जिसने एक गलती की और वो व्यक्ती हैं अभिमन्यू बताओ अभी मन्यू ने क्या गल्ती की मैया दिमाग ओपन करो चालू करो दोड़ाओ अभी मन्यू ने चलो मैं आपको और स्पष्ट कर दूँ अभी मन्यू ने शक्र वियू हमें जाना कहां सीख लिया था कहां सीख लिया था कहां सीख लिया था मा के पेट में मा के पेट में जिस बच्चे ने चक्र व्यू हमें जाना सीख लिया तो क्या मा के पेट से बाहर आकर आना नहीं सीखना चाहिए था अभी मन्यू जब पैदा हो गए जब 10 साल के थे 12 साल के थे 15 साल के थे तब उन्हें अपने पिता के चरणों में बैटकर आना सीखना चाहिए था के नी कई बार आप लोग गलती यहां करते हैं आपके पास जितना ज्यान है आपको लगता है पर्याप्त नहीं ज्यान कभी पर्याप्त नहीं होता ज्यान को हमेशा बढ़ाते रहना चाहिए अभी मन्यों ने ज्यान को बढ़ाया होता तो वो आना भी सीख लेते हैं उपर उन्हें लगा बहुत जरूर अच्छी नहीं ओबर कॉन्विडेंस से यह होता है इसलिए जीवन में नई नई चीज़ें सीखने की जिग्यासा सदा रखनी चाहिए अपने आपको समय काल के हिसाब से अपडेट करना चाहिए अपने आपको हर परिस्थिती के अनुसार वहां की तैयारियां करनी चाहिए पढ़ते रहना चाहिए, सुनते रहना चाहिए, नया नया सीखते रहना चाहिए नया नया एक्सपेरिमेंट करते रहना चाहिए जितना है ऐसा है इससे हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे यदि आपने आपको आगे बढ़ाना है तो अध्यन जरूरी पढ़ना जरूरी है नई चीजों को जानने की जिग्यासा जरूरी है महा भारत का युद्ध हुआ और उसे युद्ध में गुरू द्रोनाचार के बेटा अश्वत्थामा जब देखते हैं कि दुरियोधन मौत की सईया पर पड़े है जंगाई टूटी है मित्र तुमने मुझे मौका नी दिया तब कहा जाओ तुम्हें अभी मौका दे रहा हूँ पांचों पांड़मों को मारने के लिए छल से अश्वत्थामा चले पांच पांड़मों को तो ना मार पाए दुरापदी के पांच बेटे बड़े थे विस्तर पर उन्हें पांड़म समझकर पांचों का सिर काट लिया अश्वत्थामा ने और दुरियोधन को दिखाया ये पांड़म है बोली ये पांडव नहीं पांडव पुत्र है दुरियोधन ने रोते हुए कहा तुमने तो हमारा वंस नश्ट कर दिया दुरापदी के पांच बच्चे मर गए अश्वत्थामा भागा अर्जुन दौड करके पकड़ने चले तो अश्वत्थामा ने ब्रह्मास्त्र चलाया भगवान की सरण में आकर भगवान से कहा क्रेश्णे क्रेश्णे महाबाहु भक्ताना अभयंकरा त्वमेको दहिया मानाना मपवर्गो सिसंस्रते भगवान ने कहा तुम ही ब्रह्मास्त्र चलाओ चलाया दौनों ब्रह्मास्त्र शांत किया भगवान ने अश्वत्थामा को पकड़कर द्रापदी के सामने लाकर खड़ा किया द्रापदी तेरे बेंडे का हत्यारा तेरे सामने जो दंड देना चाहो इसे दे दो दया धर्म का, दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान, तुलसी दया न छोड़िये, जब तक घट मैं प्रान इसलिए दया, दया किसके अंदर है द्रापदी के अंदर, द्रापदी कौन है मा, तो आपकी मा में सबसे ज़्यादा करुणा है, दया है, तो आप अपनी मा की करुणा का मूल चुकाते हैं कि नी, अच्छा मा दयालू होती है कि नी, बोलो हाँ या ना, मा के अंदर करुणा ह होती है कि नहीं बोलो हाँ या ना तो वाप उस करुणा का मूलिक ऐसे चुकाते हैं मा की सेवा करके चुकाया करो अपनी मा को याद करो मेरे साथ तू कितनी अच्छी है तू कितनी भोली है ओ प्यारी प्यारी है ओ मा ओ मा ओ मा ओ मा ओ प्यारी मा तू कितनी अच्छी है तू कितनी भोली है ओ प्यारी प्यारी है ओ ओ प्यारी मा ओ यह जो दुनिया है ये बन है काटों का तो घुलवारी है ओ माँ ओ माँ ओ माँ ओ माँ यारी माँ जाता है कले माँ अग ओ में गारी में सेवर में ऑ हम descendants भी पनाषान है दूखन लागी है मां तेरी अक्षिया दूखन लागी है मां तेरी अक्षिया मेरे लिए जागी है तु सारी सारी रत्या मेरी निंदिया पे अपनी निंदिया भी तूने भारी है ओ मां ओ मां ओ मां ओ मां ओ मां यारिया अपना नहीं तुझे सुख दुख कोई मैं मुस्काया हो मैं रोया तू रोई मेरे हसने पे मेरे रौने पे तू बलिहारी है ओ हाँ, ओ हाँ ओ हाँ, ओ हाँ लारी हाँ मां बच्चों की जां होती है ओ होते हैं किस्मत वाले जिनकी मां होती है कितनी संदर है, कितनी शीतल है हो प्यारी प्यारी है ओ मां, ओ मां ओ मां, ओ मां यारी हाँ बोले के फूजा की छाली जोत मन की जगाली तेरी आरती उतारूं भोली मां तू जो दे दे साहारा सुख जीवन का सारा तिर चरणों पे बारूं भोली मां ओ मां, ओ मां, ओ मां, ओ मां ओ लेके फूजा की छाली जोत मन की जाली तेरी आरती उतारूं भोली मां तू जो दे दे साहारा सुख जीवन का सारा तेरी चरणों पे बारूं भोली मां समय कभी मिला करे तो अपनी मा की आरती जरूर उतारा करो मा की पूजा जरूर किया करो मा से वड़ा कोई भगवान नहीं माही मंदिर है माही पूजा है हाँ ओ माई मेरी क्या फिकर तुझे क्यों आखे से दरिया बहता है तू कहती थी तेरा चांद हूं मैं और चांद हमेंसा रहता है तिर निती में मिल जावा गुल्बन के में खिल जावा इतनी सी है दिर की हर जू तिर खेतों में लहनावा तिर नतियों में महनावा इतनी सी है दिर की हर जू ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, प्यारी माँ तु कितनी अच्छी है, तु कितनी भोली है, तु प्यारी प्यारी है ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, प्यारी माँ मुझे से दुनिया मैं लाया, मुझे बोले न चले न सिखाया ओ मात पिता, तुम्हे बंदन, मैंने किस्मत से तुम्हे पाया पूजा है तुझको पूजा है तुझको पूजेंगे हर दम, मा के ही यरपन, है ये मेरा जीवन मेरी माँ के मंदिर है, और ममता पूजा है एक वो ही भगवन है, और कोई न दूजा है ये मेरी कहानी है, प्यारी जिन्दगानी है आज हूँ मैं जो कुछ भी, महरवानी तेरी है तेरे जीवन में खुशियां तमाम वाएंगी लेले मा के दुवाएं तेरे काम वाएंगी माही मंदिर, माही पूजा मा से बढ़कर कोई न दूजा माही मंदिर, मा के पुन्य से जगत बना है इश्वर को भी माने जना है बड़े बड़े ज्यानी कहते है ओ मा का रुत्वा सब से उचा माही मंदिर तेरी उंगिली पकड़के चला ममता के आँ चल मैं पला मा, ओ मेरी मा, मैं तेरा लाड़ा मा, ओ मेरी मा, तु मेरा लाड़ा बन के तेरा साया मैं तुझको था मिलूं उठके पहले प्रभू से मैं तेरा ना मिलूं बन के तेरा साया मैं तुझको था मिलूं उठके प्रभू से पहले मैं तेरा ना मिलूं रभू तुझे बन के तने पूजा करूं तेरी तेरे सिवा तो ही बता क्या जिन्दगी मेरी मैं तो तेरी सपनों के रंग में ढला तेरी उंगली पकड़के चला ममता के आचल में बला मां हो मेरी मां मरी आला, आला, मरी आला मां तेरी उंगली पकड़के चला हम सब जिस उंगली को पकड़कर चलते हैं वही उंगली बड़े होकर छोड़ देते हैं फिर मां अपनी उंगली हमें पकड़ाना भी चाहे तो हम पकड़ना नहीं चाहेते इसलिए भगवान जैसे अपने माता पिता को कभी न छोड़ा करो कभी उनके साथ गलत ब्यभार उनको बेजित ना किया करो उनके साथ गलत शब्दों का प्रयोग ना किया करो अनादर अपमान ना किया करो बचिके अपने घर से सुख जाएगा कहां बदलेगा नसीबा एक रोज मेरी माँ बचिके अपने घर से सुख जाएगा कहां बदलेगा नसीबा एक रोज मेरी माँ तेरी खुशी तेरी खुशी गम तेरा मेरा गम तेरे लिए तेरी कशम लूगा मैं साजनम तू नहीं तो दुनिया में कुछ नहीं मेरा तेरी उंगली पकड़के जला ममता के आँचल मैं बला मा ओ मेरी मा मैं तेरा लड़ला मैं तेरा लड़ला मैं तेरा लडला आप मैंसे कोई अपनी मा की उस ममता के उस प्यार की कीमत चुका सकते हैं आप लोगों को पता नहीं है जब गौरी गोपाल वरद्धाश्रम में वरद्ध माय आती है और जब उनके अपने बेटा या उनकी बेटियां छोड़ कर जाती है तो जैसे माबाप को छोड़ कर आई लड़की जब ससुराल से जब माय के से विदा होती है न लड़की तो अपनी मा से लिपट कर कैंसे रोती है भाई से बाप से लिपट कर एक बेटी विदाई के समय कैंसी रोती है और सोचो वो मा कितना रोती होगी जिसके बेटे और अपनोंने सदा के लिए घर से बिदा कर दिया कितना रोती होगी मैं उस रुदन को जानता हूँ मैं उस दर्द को फील करता हूँ महसूस करता हूँ कि कितना दर्द होता होगा उन माओं को जब उनकी अपनी आलाद उन्हें वरद्धास्रम छोड़ जाती होगी कितने निर्दई हो जाते हैं वो बेटे जो अपनी माओं को घर से निकाल देते कुछ दिन पहले अभी एक मा गौरी गौपाल वरद्धास्रम में एक वरद्ध मा की मृत्यू हो गई हमने उस मा के बेटे को सूचना दिलवाई तो बेटे से जब हमारे जब बेटे से बात की गई के बेटा आपकी मा भगवान के घर चली गई है आओ अब अंतिम दर्शन कर लो और अपने हाथ से मा का अंतिम संसकार कर लो तो बेटे ने जानते हूँ क्या कहा बेटे ने कहा महराजी हमें समय नहीं है आप ही कर देना सब बेटे मा मर गई मरी मा पड़ी है बेटे को कहा जा रहा है आकर मा को देख लो कंधा देने आ जाओ नहीं हमें समय नहीं आप लोगों ने समाज में ये दर्द देखा होगा कि बेटा बहु जब अपनी मा को सासु मा को घर से निकाल देते हैं आप तो बस इतनी जानते हैं कि निकाल दिया निकालने के बाद क्या क्या होता हुन माओं के साथ कितना कश्ट वने उठाना पड़ता है देखो हम कितनी भी अच्छी विवस्था कर लें माओं के रहने खाने की पर उन माओं को कभी न कभी तो अपनों की याद आती ही होगी न अपनों को तो याद करती ही होगी न इसलिए उन माओं को प्यार की जरूरत होती है प्यार की इसलिए दास अनिरुध औनो माँं से भरपूर प्यार करता है और वो माँं इस दास को अपना पुत्र मान कर वो प्यार करती है प्यार देने से ना आप प्यारे हो जाते हैं सब के प्यारे और दुलारे हो जाते हैं लिए प्यार करना सीखेए प्रेम करना सीखे अरे भगवान से ना कर पाओ प्रेम तो मत करो उससे तो प्रेम कर लो जिससे 女 तुम्हें जनम दिया है वह स्माच कर लो कि इंद। कि इसलिए कि इसलिए IS लिए ये दास युग आते हैं युग जाते हैं मा की गाथा दोहराते हैं सरल बहुत है कहना सुनेना मा का बनना बहुत कथिन हैं बहुत सरल है कहना सुनना सब चीजें पर मा बनना बड़ा कथिन हैं इसलिए याद करो अपनी मा को और याद किया करो इस मा को कि तेरी उंगली पकड़ के चला अब बो दिन भूल गए द्रापदी एक मा हैं करुणा मई हैं इसलिए उन्होंने कहा श्वत्था मा को छोड़ दो दया धर्म का मूल है पाप मूल अभिमान तुलसी दया न छोड़िये जब तक घट में प्राप द्रापदी मा के अंदर करुणा है दया है इसलिए इसे छोड़ दिया जाए ऐसा कहा द्रापदी के कहने से अश्वत्था मा के सिर की मनी निकाल कर नगर से धक्के मार कर निकाल दिया गया भगवान जाने लगे अब आज्यां दो अश्वत्था मा ने उत्रा के गर्व को नष्ट करने के लिए ब्रह्मास्त्र चलाया उत्राशरण में आई पाहि पाहि महायोगिन देव देव जगत्पते नान्यं पदभयं पश्ये यत्रम्रत्यो परस्परम हे प्रभू अभी मेरे पुत्र ने जनम नहीं लिया कि अश्वत्था मा ने ब्रह्मास्त्र चला दिया इसे आप बचाओ उत्रा शरण में आई और भगवान ने उत्रा के गर्व की रक्षा की सब के रक्षक भगवान है आज नहीं कल शरण में उन्हीं की जाना है इसलिए किसी से कुछ ना कहा करो जो कहना है प्रभू से कहा करो कोई ना सुने तो ना सुने कोई इगनौर करे आपको तो करे पर भगवान अपने भक्त को जरूर सुनते हैं द्रापदी ने पुकारा ल दोड़े खड़ी है कुंटी बुवा देखंशा कुंती की बहु कौन द्रापदी की का आधर द्रापदी की बहु कौन उत्त्रा हो ते कुंति मां पर भी आया संकट भगवानने टाला लाक्षा ग्रह से बचाया भगवानने पांडवां को द्रापदी को भी साड़ी जब अपमान होने लगा भरी सभा में भगवानने लाज बचाई और उत्रा की भी लाज बच्चे को बचा कर भगवानने बचाई आज कुंति भुवाने हाँ जोड कर कहा क्रिश्रनाय वासुदेवाया देवकी नंदनाय चा नंद गोप कुमाराया गोविंदाय नमो नमा जीवन में जब जब सुख आया तब तब आप हमसे दूर चले गए और जब जब दुख आया आप हमारे पास आ गए, बताओ ऐसे सुख का हम क्या करें, जिस सुख में आप हमें छोड़ कर चले जाएं, दुख ही अच्छा है, कम से कम आपका दर्शन तो कराता है बार बार, अच्छा, बताओ, आप जितनी माता यहां बैठी हैं यह बताओ, आपके जीवन में ज्यादा मेरी माँ, सच बताना, आप लोग ज्यादा दुखी है, यह म्ता कुंति के जीवन में ज्यादा दुख था, इसके जीवन में आप लोग दुखी है, आप दुखी है? आप कोई दुखी नहीं है, लेकर आप मानते हैं कि हम दुखी है, आप सुख के आभाव में जी रहे हैं, हम दुखी हैं महराज हम क्या करें, आप से सबसे मेरा सवाल बताओ, आप दुखी कितने लोग दुखी हैं हाथ उठाओ, यदि किसी भी प्रकार का दुख है आपको, तो आज मैं उसको दूर ही कर दूँगा सदा के लिए, जिसको दुख है वो हाँ उठालें फटाओ, जो हैं दुखी वो हाँ उठाओ, देखो, आप कोई दुखी नहीं है, दो चार लोग ही यहाँ उठा रहे हैं, देखो, अभी द आपके जीवन में मेरी मा कोई दुख है ही नहीं, आपका दुख जब मैं सुनने बढ़ता हूँ ना, तो आपका दुख यह होता है, महराज हमारी बहु सुनती नहीं है, क्यो मा बहरी है क्या, नहीं बहरी नहीं है, सुनती नहीं है, यह दुख है, महराज हमारा बेटा सुन हमारा घर काम कैसे चलेगा काम अच्छा नहीं चल रहा है सब बंद पड़ा है काम यहीं दुख आप इन्हीं दुखों का गाना गाते हैं महरा जी हमारे कमर में बड़ा दर्द है बड़ा शरीर बड़ा परेशान करता है बहुत कष्ट जो बेटा नहीं सुनता वहूं नहीं पांचवी भी किसी की हो सकती है कि महराज हमारी पतनी का यह हमारे पती का पडोसन के साथ चक्कर है यह समस्या भी किसी की हो सकती है पांचवी इसे गिन लेते हैं ऐसा भी तो होता है इंदौर में ऐसा होता कि नहीं होता है आप लोगों के साथ तो ऐसा नहीं होता फिर ठीक पर वो इस्त्री बड़ी परेशान होती है जिसके पती का दूसरी के साथ चक्कर चलता है उस पतनी का तो जीवन बेचारी का बिगड़ ही गया चलो कुल मिलाके हम गिने पूरी एकाद दो और समस्यां ले लें समाज की तो पांस समस्यां हैं या छे हैं और क्या इनहीं मैं सब कुछ आगया क्यों मिरी इमा तो आपकी समस्यां बेटा नहीं सुनता महराज बहु नहीं सुनती काम धाम नहीं चलता शरीर में दर्द आए अच्छा ये बताओ बेटा नहीं सुनता ये कोई समस्या नहीं है बेटा आपका नहीं सुनता बहु आपके नहीं सुनते ये समस्या नहीं है ये संसिकारों की कमी के कारण होता है आपने बच्चों को संसिकार नहीं दिये सही वक्त पर सही संसकार दिये होते तो वो आपकी सुनते जब संसकार लेने लायक बच्चे होते हैं तब आपको देने की भुरसत नहीं होती जब बच्चे सयाने बड़े हो जाते हैं तब आप सिखाती हो तो वो तुम्हें आख दिखाने लग जाते हैं सिखारी हो कच्ची माटी को कुमार जैसा चाहे बनाए, जब माटी पक जाए घड़ा बन जाए, उसके वाद सोचे बदल दू, कच्चे घड़े को बदला जा सकता है, पक गड़े को नहीं, बोलो हाँ या ना, छोटे बच्चों को बदला जा सकता है, वही छोटे बच्चे बड़े हो गए, बाई 18 साल पार हो गए, 16 साल पार हो गए, फिर बदलोगे तो नहीं, मुश्किल है, इसलिए छोटे से, आयू से बच्चों को दिव्य, अच्छे से अच्छे संसिकार देने की पूरी कोशिश कर चाहिए तब आप लोग लापर वाह हो जाते हैं अब फिर बाद में गाना गातियों हमारा बेड़ा सुनता निया जब सुनता चा तब तुमने सही चीजन सुनवाई नहीं महराज हमारी बहु नहीं सुनती, बहु सबकी बहु नहीं सुनती है, जैसे बहु आती है, जरासी गलती करती है, सास ताना मारने, तेरे बाप ने यहीं सिखाया है, तेरी माने यहीं सिखाया है, ताना मारना शुरू करती है, बहु समझ जाती है, तुमारी आउकात कितनी है, इतने बढ़ मूझ चलाती हो वही कहती है अच्छा ने दे मौका अभी बहुत बखबख करती है बुड़िया मेरा समय आएगा बिलकुर नहीं सुनूंगी तेरी फिर वह हैंग हो जाती है फिर बदला लेती है बुड़ापे में तुम भी थोड़ा अपने सासों टाइप की रहा करो जो बाप बन जाती हो बहुँआ की मेरा मालकाना चलेगा इस घर में तेरी कुछ नहीं चलेगी अरे बहु नहीं बेटी की तरह अक्सेप्ट करो से बहु से जरा गलती हो जाए ना तो कुछ सासें सब सासें नहीं कुछ सासें ताने बहुत मारती है जरा रोटी जल जाए तेरी माने यहीं सिखाया है जरा साग में नमक कम ज़ादा हो जा तेरी मानी यहीं सिखाया है फिर वो बहु ठाल लेती है मन में बुढ़िया कब तक तु जवान रहेगी फिर खवाओंगी नमक नमक जब बोल भी नहीं पाएगी फिर करना किस से कहेगी इसलिए सासों को चाहिए कि बहुओं से बना के रखो जो तुम बेटियों से बना के रखती हो बेटी आएगी तब तक तुम मर जाओगी पानी देने बहु आएगी अब तुम्हारी बेटी खंडवा में है और तुम इंदौर में प्यासी मर रही हो तो बहु आएगी इंदौर की इंदौर में खंडवा से बेटी तो आना पाएगी बोलो हाँ इसलिए बहुंगों से बना के चले और सासें क्या करती है गर्मा गर्मी में बिगाड लेती है फिर वो मज़ा चखाती है बुढ़ापे में फिर आती है मैया रोती महराज बहु सुनती नहीं है तुम कौन सा सुनती हो जैसे को हाँ इसलिए यह समस्याएं थी ही नहीं जिन्हें आपने समस्याएं पहले समस्याएं आप बनाते हो फिर उन समस्याओं को लेकर रोते हो कोशिसेंसी करो घर का माहौल ऐसा बनाओ प्यार मुहबत वाला कि आपके घर में यह समस्या ना पैदा हो कि बहु नहीं सुनती और बेटा नहीं सुनता यह समस्या ना हो तीसरी समस्या घर में काम नहीं चलता महराजी पैसा नहीं आता टिकता नहीं है यह समस्या भी कैसे दूर होगी घर में काम नहीं चलता महराजी पैसा नहीं टिकता आता नहीं है काम नहीं हो रहे हैं इसके लिए करम पुरुष चाहिए जो व्यक्ति कर्म करने पर विश्वास करता होगा जो मेहनत करता होगा आज के युग में वो लोग सुखी है जो कर्म काम कर रहे हैं काम करने वाला दो पैसा कमाने वाला सुखी है आप नौकरी मत ढूंडो ना आप अपना खुद का बिजनेस करो आप खुद का काम करो बहुत सारा काम हैं आपके इंदौर में करने के लिए अच्छा बताओ इंदौर में बेरोजगारी है के नहीं नहीं बेरोजगार कौन है जो कुछ करना ही नहीं चाहिए करने नहीं है तुमें तुम कहते हो ये काम हमारे लाइक नहीं है ये छोटा है आप करो तो सही आपके लगन आपकी लगन आपके छोटे से काम को बहुत बड़ा बना सकती है यदि आप लगन से कोई काम कर लो तो नहीं करो तो फिर बहाने अच्छे हैं कि जी काम नहीं मिल रह तो काम करने से काम होगा पैसा कमाने से आपकी घर की दरिद्रिता दूर होगी करो काम करो अकरमने होके निठले होके घर में पड़े ना रहो खटी आना तोड़ो करम करो तो ये समस्यां भाग जाएंगी तो दूसरी समस्या भाग गी करम करने से जादा काम करो आराम कम करो, महनत करो, दिमाग लगाओ, लगू द्योग डालो, छोटे धंदे काम करो, फिर बड़ा कर लेना तो बहु नहीं सुनती से, बेटा नहीं सुनता समस्या खतम हो गई संसिकारों से और कर्म करने से घर की बेरोजगारी खतम हो जाएगी अब बचा कमर का दर्द, घुटनों का दर्द, महाराज मड़े बीमार है अब बीमार क्यों हो? बीमार इसलिए हो के आप दिन भर पिज्जा वरगर चावमीन खाती हो दिन भर पानी पूरी धूशती हो दिन भर आप इतना क्यों खाते हैंगे? जितना अधिक खाएंगे उतने जल्दी मर जाएंगे खाओ सात्विक, पॉश्टिक, हैल्दी, क्या ज्यादा खाना चाहिए हमें बताओ, फड़ा फड़ बताओ क्या खाना चाहिए? ज्यादा क्या खाना चाहिए? ज्यादा दाल खाना चाहिए कि चावल दाल चावल में ज्यादा क्या खाना चाहिए? आप क्या खाते हैं? एक टटट भात खाते हैं इतना सारा भात खाते हैं आप लोग और इतना चावल खाने की जितना तुम चावल खाती हो मेरी मा उतनी दाल पी हो दाल जादा लावधायक है चावल की अपेक्षा सबजी और रोटी में जादा क्या खाना चाहिए जोर से पर आप खाते क्या है एक कटोरी सब्जी में पाँच रोटियां खा जाती है मैया सब्जी जरासी कटोरी भरो रोटी इतनी बड़ी बड़ी रोटा पती के लिए तो पतली पतली बनाती है खुद के लिए रोटा बना लिती है कौन करें पतली बतली मोटी बनाओ खाओ इसलिए तुम्हारा सरीर भी अब रोटी से रोटा हो रहा है हाया ना मेरी माँ तो क्या खाएंगे सबजी और रोटी में ज्यादा क्या खाना है सबजी ज्यादा खाओ रोटी एक खाओ, रोटी दो खाओ सबजी दो कटोरी खाओ, तीन कटोरी खाओ, चार कटोरी, दाल पाँच कटोरी पियो पेट ही तो भरना है, चावल से भरो या दाल से, डॉक्टरों से पूँछना, यूटूब पर सर्च कर लेना, गूगल बावा से पूँछ लेना कि सरीर के लिए चावल जादा लावधायक है, रोटी जादा लावधायक है, या सबजी दाल, तो क्या अंसर आएगा, सबजीयां प्रोटीन से भरी है, दाल प्रोटीन से भरी है, रोटी एक बहुत है, चावल जरासा बहुत है, दाल जादा पियो, सबजी जादा खाओ, आओगे एका दसी में फलहार करना चाहिए फल मेंस फल लेकान आप उसे देन भी छोड़ती नहीं हो मैया सिंघाडे के आटे का कहीं यह आटा कोई ना कोई आटा ढूंड के लिए आती है मैया खाएंगे यह नहीं के फल खाओ एपल खाओ है ना बड़ी आसा सेव से पेट भर लो आज कुछ नहीं खाएंगे सेव ही सेव एपल ही एपल खाएंगे आज पपीता ही पपीता खाएंगे पपीता खाओ, सेव खाओ, केला खाओ, अंगूर खाओ, अनार खाओ, चुकंदर सब्जियां खाओ क्या नहीं है खाने को, लेकन आपको तो केवल रोटा खाना है हाँ मेरी मा इसलिए खान पान ठीक कर लो, स्वास्त अच्छा हो जाएगा चिडिया कभी बिमार पड़ती है, चिडिया की तौंद निकलती है, चिडिया हैल्दी इतना आपकी तरह मोटा होती है खाने पीने में कंट्रोल है बेचारी का चिडिया सूर्य अस्तो होते ही घौसले में घुज़ाएगी बच्चों के साथ रहेगी खाएगी निरात्री को नहीं खाते है और आप लोग बारा बजे तक छूशते है और सबजीया तो ऐसी बनाते हैं आप लोग के सबजी में सबजी कम तेल ही तेल एक आदमी डूबकी लगा इतना तेल का एतना तेल खाते हो अरे घी खाओ शुद्ध गईया पालो गईया की सेवा करो घी हो घी खाओ तेल कोई हेल्दी है क्या आज का रिफाइंड का तेल जहर है कितने केमिकलों से गुजरता है तब जाके कच्ची घानी का आपके आँखों के सामने जो पिरके आवे वो तेल तो शुद्ध भी है वो तो लावदायक है पर ये फिल्टर वाला नुकसान दाए खाने पीना ठीक कर लो आपका स्वास्त अच्छा संसकार दे दो बच्चे अच्छे काम कर लो इनकम अच्छी सारी समस्यां ठीक हो गई कि नहीं अब क्या वजा कोई दुख नहीं है आप कह आसपासी हैं लेकिन आप कई वार समस्यां में ऐसे उलज जाते हैं कि आपको समस्यां तो दिखती हैं पर समाधान नहीं दिखता समाधान देखने की आदत बनाओ मिरीमा समस्यां में उलजी ना रहा करो समस्यां सब की जीवन में हैं पर व्यक्ति महान वो होता है जो समस्या उसे निकलने का समाधान ढूंड ले और फड़ा फड़ निकल जाए समस्या हर व्यक्ति के जीवन में कुंति भुवा ने भगवान से कहा विपैदाह संतुनह शश्वत तत्र तत्र जगत गुरो भवतो दर्सनम यच्यात अपनर भवदर्शनम ये प्रभु हमें विपत्ति दे दो फेनाज मैं आपको कभी भूलू नहीं मैं आपको भूल जाती हो यही मेरा दुख है भगवान को भूल जाना ही सबसे बड़ा दुख है कह हनुमंत बिपति प्रभु सोई जब तब सुमिरन भजन न होई भगवान का भजन न होना ही सबसे बड़ा दुख है भगवान का चिंतन होना ही सबसे बड़ा सुख है रोज भगवान का चिंतन किया करो भगवान की शरण में जाओ भगवान की शरण में जाने से कोई आया क्योंकि साथ में कौन थे आपके साथ भी यदि भगवान होंगे मेरी मां तो आपके जीवन में कोई दुख नहीं होगा तो आप मैंसे कितने लोगों के साथ भगवान है किस-किस के साथ है मेरी मां सावरा जब हमारे संग है तो फिर हमें डरने की कि सांवेरा जब हमारे साथ हैं दो विरहम सांवेरा जब हमारे संग भगवान सदा से थे सदा से हैं सदा ही रहेंगे सांवेरा जब मेरे साथ हैं बोलो डरने की क्या बात है इसके रहते कोई कुछ कहें बोलो किसी की ये आउकात है मस्ती के साथ भा से सावरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात बोलो डरने की क्या बात बिसके रहते कोई कुछ कहें बोलो किसी की ये आउतात है बोलो किसी की ये आउतात है बोलो किसी की ये आउतात है छाए काली घटाएं तो क्या इसकी छचरी के नीचे हूँ मैं आगे आगे ये चलता मेरे मेरे मालक के पीछे हूँ मैं इसने पकड़ा मेरा हाथ है बोलो डरने की क्या बात है सावरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है सावरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बोलो डर ने एंगे आगे आगे डल्स जचरी का दिर मेरे का वर्णन करूँ मेरी वाणी में वो दंग नहीं जब से इसका सहारा मिला फिर सताए कोई गम नहीं काना करता करामात है बोलो डरने की क्या बात है सामरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है सामरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है हुआ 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 क्यों मैं भटकू यहां से वहां इनके चरणों में बैठना अप्लों में भटकू यहां से वहां इनकी चर्वों में है वैठना जूठे स्वारत के रिष्टे सभी मेरे काना से रिष्टा बना जूठे स्वारत के रिष्टे सभी मेरे काना से रिष्टा बना ये कराता मुला कात है बोलो डरने की क्या बात है साबरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है साबरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है क्यों मैं भटकूं यहां से वहां इनके चर्णों में हैं बैठना जूटे स्वारच के रिस्ते सभी मेरे कानहा से रिस्ता बना ये कराता मुला कात है बोलो डरने की क्या बात है साबरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है श्री कुंती भुवाग ने भगवान से जब दुख मांगा भगवान ने कहा मा मैं दुख नहीं दे सकता आप एक काम करो मुझे ही ले लो अच्छा ये बताओ भगवान आपके जीवन में जो भी दुख आता है वो दुख देने वाला कौन है मैया ओ मिरी मा बैड़ जाओ मिरी मा हमारे जीवन में आने वाला दुख हमें कौन देता है मैया पूँच रहे हैं आप लोगों से बड़ा बड़ उत्तर दे दो मेरी मा ओ अच्छी मैया ओ मेरी मा खड़े हो के पंचायत कर रही हो बैटो मेरी मा यह बताओ हमें दुख देने वाला कौन है कुंती बुआ ने कहा हमें दुख दे दो भगवान ने कहा हम आपको दुख नहीं दे सकते हमें दुख कौन देता है बताओ महिया बताओ मेरी मा हमें दुख कौन देता है ओ मोबाइल बाले भाहिया हमें दुख कौन देता है हाँ अपने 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 मतलब पतनी भाई आपका अपने दुख नहीं देते दुख हमें कौन देता है हमारे जीवन में किये गए हमारे ही अपने कर्म कई वार हमारे अपने कर्मों का फल हमें मिलता है और हम कहते हैं हमारा पडोसी हमें दुखी कर रहा है हमारा पडोसी, हमारा भाई, हमारी पतनी, हमारा पती, हमारा परिवार हमें कभी दुख नहीं देता, जो भी दुखा हमें मिलते हैं वो हमारे अपने ही किसी ना किसी कर्मों का फल हमें भोगना पड़ता वो हमारी कर्म होते हैं, हमारे अपने कर्म हमें दुख के रूप में मिलते हैं किस के रूप में मिलते हैं मेरी माँ? बताओ भीश्म पितामा को बाणों की सहिया पर क्यों लेटना पड़ा? पितामा भीश्म को बाणों की सहिया पर क्यों लेटना पड़ा? कोई पितामा वहीश्म ने पाप किया होगा क्या पाप किया था एक साप को काटों के धेर में फेक दिया था एक कीस जनम पहले साप काटों में फेक दिया बबूल के काटे चुब गए वेचारे को मर गया तड़प कर उस पाप का दंड पितामा को मिला बाणों की सैया तो हमारे जीवन में जो दुख हमें मिलता है वो हमारे ही किसी ना किसी जनम का फल है हमारे ही करमों का गोलो मेरी माँ क्या है करमों का इसलिए जब जीवन में दुख आए तो शिकायत ना करना किसी से कि तुमने दुख दिया, कोई ना काहू को सुक दुख करदाता, ने जिकरत कर्म भोग सब भ्राता, हर व्यक्ति अपने अपने कर्मों का फल भोगता है, और दुखी हमें हमारे कर्म करते हैं, और हमें लगता है भगवान दुख दे रहे हैं, राम न मारे काहू को पापी नही देते हैं अच्छा यह बताओ किसान खेत में जैसा बीज बोएगा अब फसल कैसे आएगी हाँ आप सब किसान हैं आप सब कौन हैं आप सब कौन हैं किसान और कर्मों की खेती आप कर रहे हैं संसार में करमों की खेती अच्छे करम करोगे तो अच्छी फसल आप ही काटेंगे और बुरे कर्म की फसल वोगे तो बुरे कर्म की फसल भी किसान ग्याहूं बोएगा तो ग्याहूं काटने को मिलेगी किसान धान बोएगा तो धान काटने को मिलेगी और किसान बबूल की खेती करने लग जाए तो काटी मिलेंगे किसान को निश्चित करना है कि तुम्हें बोना क्या है जो आप बोएंगे गो आप काटेंगे तो भगवान किसी को दुख नहीं देते हर व्यक् काल ही कर्म ही इश्वर ही मिथ्या दोस लगाए काल कर्म और इश्वर को व्यक्ति मिथ्या दोसा रूपन करता है तुमने दुख दिया तुमने दुख दिया तुमने दुख दिया कोई किसी को दुख नहीं देता हमें दुख देने वाले हमारे अपने हाँ न देना दोस किसमत को विपति तो सब पर आती है विपति आई अंधा अंधी पे लाल श्रवन सपाया है अंधा अंधी श्रवन के माता पिता पर विपति आई अंधा अंधी पे लाल श्रवन आप कहते हैं कि हमारा बेटा श्रवन जैसा होता तो हम बड़े सुखी हो जाते महराज अरे श्रवण ही जिस बाप का बेटा था, वो बाप वो मा श्रवण जैसे बेटे से कहां खुश हो पाई, तलब तलब के मरना पड़ा था पुत्र के वियोग में विपत्ती तुमारे भाग्य में है, तो बेटा स्रवण जैसा मिल जाए, और बहु सीता जैसी मिल जाए, और विपत्ती है, तो मिलना तो है विपत्ती है तो तुम्हें सौने की लंका मिल जाए फिर भी भोग यदि तुम्हारे भाग में है तो भोगना पड़ेगा ये वाज सही है कि गलत है विपत्ती आई अंधा अंधी को लाल श्रवन सपाया है न देना दोशे दसरथ को विपत्ती तो सब पे आती है न देना दोशे दसरथ को विपत्ती तो सब पे आती है आप कहते हैं दसरथ जी ने बाण ना मारा होता तो श्रवन के मावाप को तड़पना ना पड़ता साव तड़ापना उनके भागे में था इसलिए दसरजी ने बाण मारा क्योंकि जो होना है वो होके रहे विपती आई राजा दसरथ पे राम जब जा रहे थे बने को विपती आई राजा दसरथ पे राम जब जा रहे थे बने को ना दे ना दोस कह कई को विपती तो सब पे आती है एक व्यक्ती का नाम बताओ जिसके जीवन में विपती ना आती हो और विपती हमारे अपने करमों से हमारे अपने हमने आपके साथ अच्छा किया तो आप भी हमारे साथ अच्छा करेंगे हमने आपके साथ बुरा किया यही तो खेल है करमों का खेल है साहब हर व्यक्ती अपने करमों का दंड भोगने आता है बस इसलिए कहता हूँ अच्छे करम करो बुरे काम ना करना मेरी मा बुरे करम तुम करोगी तुम्हें तुम्हारा वही बुरा करम तुम्हारे सामने आएगा कोशिश करो हर बुरे काम से बच्छो आज मैं आपके गाल में थपड मार दूँ तो दो साल वाद चार साल वाद कोई ना कोई वो थपड मेरे गाल में जरूर मारेगा वो बापिस आएगा आप किसी को गाली दे दो वो गाली लट के आपके पास जरूर आएगी देख लेना समय कितना लगेगा अलग विसे इसलिए ये प्रथवी गोल है कोई मैं आप मूँ कोई की तरफ मूँ करके कुछ भी बोलेंगे बोलो राम तो कोई से वापिस क्या निकलेगा राम और बोलेंगे रावड तो वापिस क्या निकलेगा रावड जो आप कहेंगे वही वापिस मिलेगा आप अच्छा विवहार समाज के साथ करेंगे आप कहते हैं महारा जी हम सब के साथ अच्छा करते हैं हमारे साथ बुरा होता है ना जो सब के साथ अच्छा करता है उसके साथ जमाना बुरा करे तो करे भगवान उसके साथ अच्छा करते हैं समाज तो समाज है आप भगवान पर विश्वास करिए ना किसी पर क्यों जमाने पर क्यों भगवान पर विश्वास कीजिए भगवान जो करेंगे अच्छा करेंगे इसलिए पुन्ती भुगा ने जब विपत्ती मांगी भगवान ने विपत्ती दी दुख दे दिया दुख नहीं अपने आपको मा मुझे ले लो मैं दुख कैसे दू मा ने कहा प्रभू मुझे अपने चरणों से लगाए रखिएगा हे नाज मैं आपको कभी भूलू नहीं ठीक है मा आप कभी नहीं भूलेंगी मेरे को बस हे नाज मैं आपको कभी भूलू नहीं यहीं कहना चाहिए ठापुर्जी से यहीं मांगना चाहिए पितामा भीश्म पर भगवानने कृपा की भीश्म पितामा बाणों की सईया पर लेटे छे पितामा के पास जाकर भगवानने दर्शन दिया पितामा ने स्थुति की इति मति रूप कल्पिता वित्रश्णा भगवति साथ्वत पुंगवे विभूम्नी हे प्रभु आप मेरी बुद्धी को स्वीकार कर लो मेरी मतियव निसकाम निसकपट हो गई है पितामा ने कहा मेरी बुद्धी आपके स्रीचरणों में मैं समर्पित करता हूँ और पितामा अपनी बुद्धी को समर्पित करके भगवत धाम गए, मरना तब सार्चक होगा, जब मरने के पहले अपनी बुद्धी, अपने भगवान को दे कर जाओ है, प्रभू मेरी बुद्धी, आपके चरणों में मेरा मन लगा रहे, बुद्धी आपको छोड़ कर कहीं जाए जैसे आप मरने के पहले सारी जमीन जाजायत का बेटों को हिसाब किताब करके जाते हैं ऐसे मरने के पहले अपनी बुद्धी जमीन जाजायत बेटों को दे कर जाया करो पर अपनी बुद्धी अपना मन भगवान के चरणों में रख कर जाया करो ये प्रभू आपके च भगवान में रख दो हेनाज मैं आपको कभी भूलूं नहीं और पितामा भीष्म की सदगती हुई इसके बाद पांचों पांडव राजा धर्मराज युदिश्चिर बने और उसके बाद भगवान गए अपनी लीला पूरी करके पांचों धरतराष्ट गांधारी का वन गमन बिदुर जी ने उन्हें दिप ग्यान दिया और इसके बाद कलियोग के राजा परिक्षित को बना कर पांचों पांडव जब भगवत धाम को भगवान चले गए तो पांचों पांडव स्वरगा रोहन के लिए चले गए कलियोग के राजा बने परिक्षित एक बार परिक् कि गाय को एक काला सा आदमी गाय और बच्छडे को पादप प्रहार कर रहा था पाउं से मार रहा था परिक्षित ने का तुम कौन हो महराज मैं कल्यूग हुं तो गाय को क्यों मारते हो बोले जहां गाय होती है वहां हमें रहने नहीं देती क्ल्यूग है न साहब गाय की सेव कट्तों की सेवा हुआ है। ताला है। और कुट्था गर के भीता है। सत्यूतक रता दो जापर में गाइखार के ancient एंदर कट्ट्रमार कट्टेबाह्र कल्युग यगां गायगां बाहर हो गएंदर हो गए जिस दुगमें कुट्था अभीता नजर आय और गाय बाहर वो कल्यूग और जिस घर में ऐसी हालत है वो उस घर में कल्यूग ज्यादा एक सजन ने तो लिखवा रखा था कुट्टों से सावधान क्योंकि यह घर किसका है कुट्टों का यहाँ आदमी नहीं रहते यहाँ कुट्टे रहते लिख़ई हैं कुट्टों से सावधान क्या समझें यह घर किसका है इसलिए बिवीशन जी ने अपनी कुट्टिया में लिखवाया था उनकी कुट्टिया पे लिखवाते हैं कुट्टों से सावधान कल्यूग कहां रहता राजा परिक्षित ने कहा तुम चले जाओ कल्यूग बोला मैं बहुत बुरा हूँ मुझे में कोई अच्छाई है क्या कल्यूग में एक अच्छाई है कितना भी बड़ा पापी हो यदि वो भगवान के नाम कास्रा ले ले और भगवान के नाम में विश्वास कर ले तो भवसागर से पार हो जाएगा कल्यूग केवल नाम अधारा कल्यूग को रहने के चार कमरे बनवाई परिक्षित जीने द्यूतम पानम स्त्रियह सोना कल्यूग कहां कहां रहता है द्यूतम जूआ आप मैंसे कितने लोग जुआ क emba खेलते हो आप अर्मित्याधी खेलते ना लोग बहूत लोग रमी Ζेलते हैं जंगली रमी का ट्र चल यह जुवा है और जुवा खेलोगे चाहे पहले जुवा खेलने का धंग अलग होता चाहां आज एडवांस जमाना है तो जुवा खेलने का धंग अलग है मोबाइलों पर जुवा चल रहा है इसलिए जुवा खेलने वालों का क्या होगा दुर्यो धन्य जुवा खेला सरवनास हुआ आप भी खेलेंगे तो क्या होगा जुवा ना खेलो अच्छा बताओ आप यहां नौजवान मेरे दोस्त भाई भी बैठे हैं बताईए जो लोग मोबाइल पर जुवा खेलते हैं या सामने तांस का जुवा खेलते हैं पत्तों से जुवा खेलते हैं जैसे भी खेलें जुवा खेलने से आस्ता कोई धन्ना से ठुआ हुआ हुआ सिवाए बरवादी के कुछ मिला हो तो बताओ लेकिन बरवादी का नसा ऐसा चड़ता है जब तक सब बरवाद नहीं हो जाता वो कल्योग द्यूतम पानम में बोले तो मेरी मा पानम बोले तो शराब पानम है पानम में छराब पीते हैं आप लोग कि मैया नहीं आप लोग पीते हो लाल वाले भाईया कि आप पीते हो भईया शराब बताव कवी-कभी तो पीते हो रोज नहीत इसक्रीलते के साथ पीते हो दोस्तों के साथ लिए दौस्तों की परिवासा बताओ दोस्त की परिवासा क्या है मित्र की परिवासा के Food प्रंड की परिवासा सुनो बेटा पढ़े लिखे तो हो आप डिग्रियां है समझ नहीं है आप लोग कहते हैं महराजी हम शराब नहीं पीते कभी कभी दोस्तियारी में थोड़ा थोड़ा चड़ा लेते हैं अब यह बताओ जो आदमी आपको शराब पिलाए जो आपको गलत रास्ता दिखाए वो आपका दोस्त हो सकता है वो आपका दुसमन है कोई आदमी मुझे शराब पिलाए ये दास अनिरुद्ध को शराब पिलाने आए कोई मुझे शराब पिलाए तो क्या वो मेरा वो शराब पिलाने वाला मेरा दोस्त होगा या दुसमन जो आपको शराब पिलाएगा वो आपको दोस्त हो इनी सकता वो दुस्मन है वो चाहता है के मैं तो बरवाद हूँ तुम भी बरवाद हो जाओ एक बरवाद व्यक्ति दूसरों को बरवाद करना चाहता है आप कहते हैं दोस्त है अरे दोस्त वो होते हैं जो ये कहें अरे दोस्त मैं तो पीता हूँ शराब तुम ना पीना यार जिन्द की बरवाद हो जाती है एक बात बताओ जो शराब पीने वाले लोग हैं उनसे कहो कि क्या तुम अपने बेटे को शराब पिलाते हो बोलो कोई बाप अपने बेटे को शराव पिलाता है भारत में पिलाता है शायद कोई हो लेकन कोई समझदार बाप अपने बेटे को शराव नहीं पिलाता एक बाप अपने बेटे को शराव नहीं पिलाता क्योंकि वो बेटे को लेकर जागरू कहे के बेटा पीएगा परबाद हो जाएगा लेकिन और वह अपने दोस्तों को पिलाता है वो जानता है जो पीए-गा बरबाद हो जाएगा। वह आपको बरबाद करना चाहेता है यह पिला रहा है और आप दोस्मनों को कहते हैं यह मेरे दोस्त हैं कल यूग मैं ऐसे दोस्त हैं जो आपको गलत रास्ते पर चलाएं ऐसे दोस्तों से चार हां दूर रहना चाहिए जो ना मित्र दुख हो ही दुखारी ते नहीं विलोकत पातक भारी जो अपने मित्र के दुख में दुखी हो जाएं और मित्र के सु की राश्ते पर ले जाएं वो सच्चे मित्र होते हैं सब मित्र नहीं हो सकते चलो बताओ भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के मित्र हैं और कर्ण दुर्योधन के मित्र हैं बताओ कर्ण का महा भारत में युद्ध करना सही था की गलत था करण ने दुरियोधन का साथ देकर सही किया की गलत किया जोर से जोर से करण ने दुरियोधन का साथ देकर सही किया की गलत किया जोर से पूरी ताकत से तो कर्ण को समझाना चाहिए था कि मित्र भरी सभा में किसी महिला के कपड़ा उतारना सही नहीं है मैं तुमारा दोस्त हूँ तुमारे सही मैं तो तुमारा साथ दूँगा पर तुमारे गलत व्यवहार में मैं तुमारा साथ नहीं दूगा एक बात और बता दूँ किसी का अहसान कभी मत रखना सिर पर किसी का हसान रखोगे तो उसकी कट पुतली बनके नाचना पड़ेगा जैसे दुरियो धन्ने अंग देश का राजा बना दिया करण को अंग देश का राजा बना दिया इसके बाद अरजुन दुरियो धन्ने जैसे नचाना चाहा करण को नचाया किसी के विपत्ती चार दिन की होगी मेरे दोस्त एहसान जीवन भर का होगा विपत्ती आएगी चार दिन में टल जाएगी एहसान मत लेना किसी का वरना और ऐसा हसान नहीं कि फिर वो तुमारे सामने किसी महिला के कपड़े उता रे और बाद मैं यह कहे कि मेरी जांग में आकर बैट जाओ दोस्ति करना अच्छा है पर दोस्ति के नाम पर अपने दोस्त को गलत ले जाना करन कह देता कि दुरियोधन मैं तुमारा गलत में साथ नहीं दूँगा जो तुम दियूत किरिडा में तुमने पाप किया दुरापदी के साथ हथ्याचार किया तुमने पांडवों को आग में जलाना चाहा मैं तुमारे इस गलत में साथ नहीं हूँ यदि ये कह देता तो क्या मजाल दुरियोधन की के महाभारत की चुनोतीस विकार करता वो करण के बल पर ही महाभारत लड़ा था दुरियोधन गलत लोगों की दोस्ती करोगे तो वैसे ही मिट जाओगे जैसे दुरियोधन का नामों निसान मिट गया, सत्यानास हो गया आज तक किसी बाप ने दुरियोधन के बाद किसी बाप ने अपने बेटे का नामाज तक दुरियोधन नहीं रखा कोई बाप नहीं चाहता कि मेरा बेटा दुरियोधन हो अर्जुन हजारों मिल जाएंगे भीम हजारों मिल जाएंगे दुर्योधन और दुसासन एक ना मिलेगा इसलिए आपकी संगती कहीं आपको दुर्योधन न बना दे आपकी संगती कहीं आपको मांसाहारी और शरावी न बना दे इसलिए एक सज्जन मेरे पास आए महराजी आप भी पियो मैंने कहा क्या पिला रहा है बोला शराव मैंने कहा तेरी वाली कितने देर चड़ती है बोले बारा घंटे उतारी ना उतरेगी मैंने कहा तेरी वाली बारा घंटे में उतर जाती है हमारी वाली एक बर पी लेगा सारी जिन्दगी के लिए चड़ जाएगी कौन सी है जाम पर जाम पीने से क्या फाइदा राच बीती उतर जाएगी हरी नाम का जाम पी ले बंदे तेरी जिन्दगी सुधर जाएगी पीना है तो कृष्ण नाम का प्याला पीओ शराब कितनों के घरों को उजाड़ती है विगाड़ती है तवाह बरवाद करती फिर भी पता नहीं ये देश के लोग शराब पीना क्यों नहीं छोड़ते किसी का हित हुआ हो एक बात और सुन लो ना तो सराब पीने वालों का हित है ना तो सराब बेंचने वालों का हित है जितने सराब बेंचने वाले हैं जाकर बैक्ग्राउंड चेक कर ले ना एक भी सुखी मिल जाए तो बताना मेरे को दूसरों के जीवन में दुख भरने वाले सुखी कैसे रह सकते दो पैसा तो वैस्चा भी कमा लेती है साहब तुम्हें पैसा ही कमाना है कि महराज पैसा बहुत मिलता है शराम में तो पैसा तो वैस्चा भी कमा लेती है पैसा ही कमाना उद्देश नहीं है जीवन में धर्म कमाना उद्दे से है, धन हो, पर धर्म का हो, अधर्म का और बेईमानी का ना हो, आज कल पैसे में आदमी जो करना पड़े करता है, बस पैसा आना चाहिए, ना मेरी माँ पैसा कमाओ, भूप कमाओ, धर्म से कमाओ, महनस से कमाओ, बेईमानी का कमाओगे, लिख लेना ड रहे तुम्हें क्या लगता है जिसने संसार बनाया है वो देख नहीं रहा है सब देख रहा है हिसाब आएगा निपटाता चलेगा इसलिए भगवान सब देख रहे हैं आप भगवान को देखो बुरा ना करो गलत ना करो शराग पी करके बेटा अपनी मा को व्रद्धास्त्रम छोड़ेता कितनी अमाय हैं जिसने बेटे ने शराख पीकर मा को मा ना मारा एक एक अच्छा पती बनकर अपनी पतनी के साथ रहता एक अच्छा बाप बनकर अपने बच्चों को संसिकार देता पर शराव नाच्छा बेटा बनने देती है नाच्छा पती बनने देती है नाच्छा पत्र बनने देती है नाच्छा नांगरिक बनने देती है फिर भी तुम श जिंद की बरवाद करने पर तुले हो इसलिए शराव त्याग दो सास्त्रों में स्पर्ष भी वर्जित है इस पर्ष भी ना करो कि यह दास सेवा करता है सेवा करो यह यह शरीर देखो आप लोग और हम हम लोग हम सब लोग जब बकरा मरता है ना तो बकरे मरने के बाद उसके चमडे का धोलक दबला बनता है उट मरता है तो उसके चमडे की धोलग तबला की रस्सी बनती है चमडे की रस्सी जानवरों के चमडे का कुछ ना कुछ उप्योग है बोलो हां या ना बोलो हां बताओ जब आप लोग मरेंगे तो आपके चमडे का क्या उप्योग होगा होगा हमारे चमडे का तो जूता भी नहीं बनेगा बनेगा बकरे के चमडे का तो कुछ ना कुछ बनता है पर हमारे चमडे का तो जूता भी नहीं बनेगा मरने के बाद चमड़ी काम नहीं आएगी इसलिए हमारी चमड़ी जीते जी काम आ रही है समाज के तो जीते जी इस सरीर से सेवक तुम जीते जी काम आओगे मरने के बाद तो केवल जलने के काम के हो और किसी काम के नहीं इसलिए सेवा अपनी मा की अपने पिता की यदास अनिड़ुत गौरी गौपाल वरद्धाश्रम में 263 माताएं हैं वो माएं जिने के बेटों ने शराप पी कर निकाला एक मा रहती हैं वहाँ पर उनकी बेटी ने निकाल दिया बेटों ने निकाला किसी की बेटी ने निकाला किसी की बहु तोने निकाला ज़े माएं दुखी माएं वहां रहती है यदाश्ष सेवा करता है आप लोगों से विन्थी करता हूँ के आप विएंग बुधियों महयों की सेवा में अपने इना हाथ medicine सायोग की आहूती डालना ताकि एन माओँ की सेवा का यग पूरा हो सके पूरे आप मैंसे कितने लोग व्रंदा बनाए गौरी गोपाल आश्रम माओं का दर्शन कितने लोगों ने किया अहां तुठालो जैसा टीवी पर आप सुनते हो वैसा है कि नहीं वहां पर कभी आप लोग आना सबको मैं सादर आमंत्रित कर रहा हूं वहां माताएं रहती हैं और पूरा आश्रम छोटा पढ़ गया है अब एक बड़ा आस्रम बनने जा रहा है जहां एक हजार व्रद्ध माओं की रहने के विवस्था है कितनी माओं की एक हजार आप से विनती के वल इतनी है कि आप भी उस आश्रम के निर्मान में आप भी एक कमरा बनवा कर अपनी और से अपनी माता, पिता, पुत्र, पती, पत्नी किसी के नाम का कमरा बना कर और व्रिंदावन की पावंधरा पर कमरा बनवा कर आप भी उस ब्रद्ध आश्रम में सहयोग करो एक कमरे का ताकि आपकी छाओं में वो ब्रद्ध माय रहें और आपको दुआएं और आश्रवाद रापत हो पुन्य कर सको तो कर लो, बाकी पाप तो रोज हो ही रहे हैं, पुन्य करने के अवसर कभी कभी मिलते हैं, पाप के तो रोज अवसर हैं एक माँ इन माओं के लिए एक कमरे की आप छथ डलवाना चाहें तो छथ डलवाकर इन माँ के लिए आप सहयोग करें कि इंद और के भगतों की द्रब से एक छथ या एक कमरे का सहयोग वरंदावन में पहुँचे या एक माँ को गोद लेकर आप जैसे दानवीर महापुरुस आधा घंटा एक्ष्ट्रा काम करना आप लोग ये सोच कर कि आपकी एक मा गौरी गोपाल वरद्धास्रम में रहती है जिस मा को आप सब के सहारे और प्यार की जरूरत है आप सभी एक मा को गोद लेकर नमाओं की सेवा से जरूर जुड़िये यदि इश्वर ने आपको इस लायक बनाया है तो अच्छा मुझे बताईए नमाओं की सेवा से जुड़ना सही है की गलत है सही है आप लोगों को नहीं लगता के हमारा भी धन का कुछ हिस्सा इस पुन्य से जुड़ना चाहिए यदि लगता है तो जरूर जोड़ियेगा नहीं लगता तो अलग विसे ब्रंदावन में एक रसोई चल रही है एक अन्यचेत्र चल रहा है कोई भी आए सवेरेश शाम तक भरपेड भोजन मिलता है उस अन्यचेत्र में हज्जारों साधू संत प्रशादी पाते हैं आप भी एक दिन की प्रशादी बटवा कर हज्जारों साधू संतों को और इस स वाओं के अधिकारी बनें और आप भी नमाओं की सेवा से जुड़ें संतों की सेवा से अन्यदान देख कर जुड़ें वहां एक रसोई चलती है पूरे भारत देश की सबसे बड़ी रसोईयों में पांचवे नंबर की रसोई गौरी गोपाल भगवान की रसोई है जहां सबको भरपेट प्रशाद मिलता है ऐसे एक दिन की प्रशादी आप भी अपनी और से बटवा कर अब ब्रंदावन में कैसा गुरू कुल बनने जा रहा है जहां बच्चों को नेहशुलक सिक्षप प्रदान की जाएगी गोपाल गुरू कुल बनने जा रहा है आप भी इस और बच्चों की सिक्षा से आप भी जुड़ें एक ऐसा गुरू कुल आज बताओ हमारे देश में गुरू कुल की जरूरत है के नहीं एक ऐसी सिक्षा विवस्था वहां पर होगी जो दिव्य होगी प्राचीन सिक्षा पधधती के अनुसार से काम होगा और विद्या प्रकार की होगी अभी सो बच्चों से इस जुलाई से वो ओपन हो रहा ओपनिंग हो रही हैं आप भी इस गुरू कुल के निर्मान में थोड़ा सा सहयोग देकर जरूर जुड़ें आईए आप मैंसे कुछ दानवीर महापुर्शों ने अपने धन को अपने धन को धर्म से जुड़ा ऐसे दानवीर महापुर्शों का नाम शुर्वन करें बैठे रहिएगा नाम सुनने के वाद ठाकुर जी का दिब्य चरित्र और और आज हमारे मध्य भाईया श्री कैलास विजयवर्गी जी यहां अपस थे दूए एक बार सुन्दर करतल धुनी के साथ स्वागत आईए नाम सुनते हैं देप्य उन दानवीर महापुर्शों का जिन्हों ने अपने धन को धर्म से जुड़ा बड़ी सुन्दर पावन रस्में कथा कर्श वड़पान आप और हम सभी लोग कर रहे हैं और सुन्दर सी पावन कथा के मध्य में ही कथा में चार चांद लगाने के लिए आप और हम सब के चहेते आदर्णी स्री कैलास विजयवर्गी जी पधान एक बार जोड़दार जो अने को लोगों को सहारा मिल रहा है अने को लोगों को वहाँ प्रशादी मिल रही है और किसी को आश्रा मिल रहा है इतना सुन्दर कारिय यहां गोरी गोपाल आश्रम के बादम से और सद्गुर्दे भगवान के मादम से स्विधाम प्रदावन में हो रहा है एक बार जोड परम से जोड़ा है और पोन्य लाव कमाया है आज के शनी में लेलता मालीज जी आप 35,000 रुपे सभी सिवाओं के लिए चंदर कुमार जी आप मियोर बिहार दिली से आप 31,000 रुपे सभी सिवाओं के लिए आपके लिए बहुत-बहुत धनीवाज गनेश यादब आप जैफ सहरा बनें आपके लिए बहुत-बहुत धनीवाज सार्थदेवी गुफ्ता बड़तर कुजराच से 21 दर्व देतो है आप सहरा बन रहे एक मांका आपके लिए बहुत-बहुत धनीवाज किरान देवी गुमला जहर गंड से 21 रुपे गर्मा से लगनूं से आप 21 संदीर कु आपके लिए भी बहुत-बहुत धनीवाद अधर्णी में चंद्रमणी रस्तोगी आप लखनों से दस जार रुपी आने चेदर बांशी बागली तोलसी देवी आप दौली से 11,100 क्यामर रुपी इसली में अधित जी के नाम से उनके जनम दिवस को प्लक्ष में विदसा से 11,000 रुपी विजय कुमार जी आप दिली से गोसी बागले 11,000 रुपी मोटेरिया चंद्रकान जी भाई शुल्द गुजरा से 6,000 रुपी सिवकुमारी सोफोल विहार स 5,100 रुपी आप दे रहें आपके लिए बहुत बहुत धनीवाई यसे स्टेणी में सुधा मोहन जी हिवारी आप थाने से 5,100 रुपी गुप्त दान करें अपना नाम गुप्त रक्तियों 500 रुपी आप अने च्छेतर बांसी बगली कोसं सर्मा सुरेश कुमार सर्मा आप 5,100 रुपी आने च्छेतर बांसी बल्ग उना हें माचर प्रदेश से भार्दी देव आप देव नार्ट ओधी सुपल बिहार से क्यामस रुपे सांती देवी आप पंचमला जस्बाल अब मौस से क्यामस रुपे देव कुमार जी दोवी आप अलोदा बजार से क्यामस रु अब बक्सर भिहार से भीजेश से की हाथ आगे बला रहे हैं और नी की तरह विशेश सेयोग के हाथ अगबला तो अपने आपको विशेश सेंडी से जोड रहे हैं जिन में चीता देवी आप भीलवड राहिशान से विनुद कुमार जी आप गाल जी बरली से प्रसें कुमार जी कुमार जी वेदान जी जैन आप पाली राहिशान से सुधीर पुसकर जी आप पाटीदार आप बंसोर से जुड़ रहे हैं चाबुताय जी गुलहने आप अमरावती महरार से विशेश सेयोग के हाथ तकी बला रहे हैं गायत रिशें जी हरुद्वार से आप 3,000 रुपी आने चेतर बांसी वाग की नरण पाल जी फर्दाबाद से अब 3,000 रुपी तादी विशे से सुक्दे भूनिया करनाटक से अकलेश कुमार जी जहां आम कास गंग बिहार से गुप्तिदान बेचे से एक रुपे दरसलादी जोरसी आप दिली से राज कुमारी सर्म आप दली से ग्यार सी बैजी खुद्रा से 3,100 रुपे चंद्रावपति कुप्ता नेनितां से घुप्तिंजी पड़ेला बावुला जी पड़ेला मिनर सिंग्पूर मद्र प्रदेश से चंद्र प्रकास इंजी आप राफत आप दली से गायतर से 3,000 रुपे अने चेतर की से बावन से बग लिए रादा सिनी से डूला बिज़ेट से दिवाकर्टी पांडिया फर्दबाद से बिज़ेट से मदो जी जोद्व रहाइसान से 2,500 रुपे मौरु जी जहां से बिज़ेट से 2,100 रुपे का सुन्दर से योगदान आप दे रहें आम के लिए भी बहुत अधि जोद्वाग इसे सेनी में अने च्छेतर वांसिभा के लिए मैस चंदर जी में तलाव लोकेश में तल हात्र से बिज़ेट से रोजी आफ गाजी वाज से किस्टोपी अमर्जी जी पंडित आप बिज़ेट से औरविंत कुमार जी चपन बिहार से बिज़ेट से में आप कुमार जी सनापती आप पुर्णे से विज़ेट से कौशिला जुपर आप सकत आप पुर्णे से 2000 रुपी अनिक्षेतर बांग से बगली है मुनेंद्र कुमार जी आप नोड़ा से विज़ेट सब गिरिचन जी बहुत से प्रदीक जी आप बिलास भाई जी शंद आईए हमारे बीच मोक्यति पदार चुके हैं और चलते से इस पावन कता कि और एक बार पुर्णा सभी से निवेतन आप लोग इस्थान गंड करें और एक बार दोनों हांत उठाकर जो समय होकर मेरे सांथ बोलेंगे राधेर सभी लोग बैठ जाईए आज हमारे मध्य भाईया श्री कैलास विजेवर्गी जी यहां पस्थे चुए हैं जिन्होंने पूरे देश को भक्ती के और धर्म के सूत्र में बांध रखा है हमें लगता है कि हमारे देश को ऐसे राजनेताओं की ऐसे समात सुधारक और समात सेवियों की जरूरत है जो केवल जहां जाएं वहां धर्म और सनातन की बात करें हमारे मध्य भाईया जी आए हैं तो दिप्य दो शब्द आपके भी हम स्रवन करेंगे भाईया श्री कैलास विजयवरगी जी सुन्दर आपका उद्वोधन और आप जब हम पहले इंदोर में कभी इंदोर महू कथा सुनाने आया करते थे तो पहले भी आप जरूर जब आपको समय मिलता था तो आप जरूर आया करते थे कथा में और आप इंदोर वासी तो जानते ही हैं कि आपने भरपूर समाज की कैसी सेवा करनी चाहिए आज पूरी दुनिया को इंसे सीखने की जरूरत है कैसी सेवा की जानी चाहिए कैसी सेवा समाज की होती है इस पद में रहकर समाज से कैसे प्यार करना चाहिए कैसे हम दुख दर्द सुने और कैसे हम समाज के काम आए सब कुछ हमें इनकी जीवन में जितना समय नोहने राजनीती में निकाला है समाज की सेवा में निकाला है एक एक दिन हम सब के लिए सीखने जैसा है हम सब के लिए दोशब्द भाईया श्री रमेस मेंदोला जी मित्र मंडल आप ये दिब्वी सी पावन सी गठा कायूजन करा रहे हैं सुंदरवाणी भाईया श्री कैलाजी की बुले राग्वेंद्र सरकार की हनुमान जी महराजी के सद्गुर्देव भगवान के वियास्पिट पर विराजित परम पुझे पात अनुद्रा चारजी के चरणों में प्रणाम करता हूं हमारे बीच में एक और संत प्रवर उत्तम स्वामी जी यहां पर आए हुए जरा जोड़ार तालियां बजाकर उत्तम स्वामी जी का स्वागत करें और उनका आशिरवाद प्राप्त करें मैं मन्नी उत्तम स्वामी जी से निविदन करूँगा कि वियास्पिट पर पदा रहे और स्वामी जी का एक दूसरे के लिए आप आशिरवाद ने क्योंकि आप दोनों संतें उन्के बारे में तुमें कुछ कहा नहीं सकता है दोनों को ही शाल देदो माया देदो शाल भी देदो और माला बहुत आ गोलिए सादुकुर्देव भगवां नी कीगि ये दो संतों का महन संतों का मिलन आप देख रहे हैं परम फुझेपाद उत्तम स्वामी जी महामनले श्वर हैं अब अब नाम उनका इश्वरा नंजी है और उन्होंने परम फुझेपाद अनुरुद्धचारी जी का स्वागत किया और शाल पहना कर उत्तम स्वामी जी परम फुझेपाद व्यास्पिट पर विराजीत का अनिरुध चारी शी का स्वाइद कर रहे हैं जरा डोनों हाथ ईपर करके तालियां लिजा कर अकलत करें दो संतों का मिल्हा नहुरा है महान संतों को ही अब अजरा अनीरुध चारी जी के बहुत ही मैं तो काफी समैंचे लगभक 10-12 साल से जेब आपने कथा प्रारम की थी तब से चुड़ा हूँ मेरा ख्याले 15 वर्ष तो हो गए हाँ बिलकुल आप आपने महूं में शुरुवात की थी कथाओं की और मुझे बहुत आनंद आता था मुझे लगा लगा था कि कभी इनका समय भी इसा आएगा कि मिलने के लिए चिट्थी वेजना पड़ेगी अंदर आज आज वेसा ही समय आगया लोग हमसे के रहें कि नुर्द्धाचार जी से मिलना हमें मिलवा दो जरा दोनों हाथ उपर करके तालिया वजा करें स्वागत करें क्योंकि साधना साधक को कहां पहुंचाती है यह आप देख सकते हैं आपकी साध करते हैं इसी परकार वं सेवा करते हैं इन देख से बहुत ही अभिनननी जरा एकवार फिर से ुटनों हाथ उपर करतके तालिया बग्जा कर स्वामेजी का स्वागत करें मुह एक छोटा सा भजन गाने का अदेख होय है आप जो बोलने वो भजन में पांच मिन्ट के इंद ओ मीठे रस से भर्योने इराधा रानी लागे महा रानी लागे ओ मने खरू खरू चम्दा हजीरो पनी लागे ओ मीठे रस से भर्योने राधा रानी लागे महा रानी लागे मने खरू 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 जब जहाजीरो पनी लागे इस प्रस से भर्योने राधा रानी लागे महा रानी लागे ओ मने खरू खरू जब जहाजीरो पनी लागे यह जितने भी मोबाईल वाले ना मोबाईल जेम में रखो डिकर फिंसरों को ग्हां टुंक्त शावजों नों को जूमने दो तुम पैवरा लेकर शौम का व्याओदागो summat yald शौर्ज मसती में अ को पीखे रच से परियानी रादी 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 वह रादी रादी तो है कलो करो जम्राजी को पानी रादी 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 रादी। क्यावाद जबना मैया कारी कारी राधा गोई गोई मील छेत्र में धूम मचावे प्रन्दावन की चोई रज था मरा दर की चोई रज था मरा था दूकी रज था की लागे महोरा की लागे मन करो करो जबना दियू पादी आगे जबी ते रस से भर्योनी राधा दी आगे महारा दी आगे पीशे में पीशे पीशे दुपा दुपादी को पादी आगे राधे, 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 राधे में पीशे दुपा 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 दुपार, दुपादी को पीशे दुपा ना भावे मन, ना भावे मन माखन मिष्री और ना कोई मिठाई की वड़ियां में, की वड़ियां में भावे मनें, राधा ना मला रजभान की नली करो जाओ नजभान की नली को उड़ता नी लागे, राधा नी लागे, वहे कारो जबता जी पानी लागे हुवी थे दस से मन्योरी लाहरा की लागे आहरा की लागे अहने कारो कारो लुद्मों कौनी लागे रादे, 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 रादे रादे, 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 रादे आपने आया है पुरादे बोलकि राज धरन की सद्गुर्देव भगवान की मेरी इच्छा है कि बरम पुझे बाद उत्तम स्वामी जी का सौगत करूँ अब लोगों के अन्नमोती हो तो आप तालिया मुझाते तो मेभिस कर देता हूं सौगत सुन्दक बोलिये भक्त वत्सल भगवाई की जए सबसे अच्छी बात ये है कि जब हम सबसे पहले बाहर जब कछा करने निकले तो पहली बार जिस जगह कछा हुई वहां के विधायक भईया श्री कैलाजी ही थे इनकी विधान सभा में ही सबसे पहली कछा हुई इनके विधान सभा छेत्र में गाओं सबसे पहली कछा वही हुई और तब से लेके आज TAK जब भी से चयत्र में कछा हुए तो भईयाजी समय निकालते हैं और ऐसे ही भजनों का हम सबको आनंद देते हैं कि फ़ोंदर ताल बहुत बहुत सुबकामना है राजा परिक्षित ने कल्योग को रहने का पहला स्थान जुआ दूशरा शराब जुआ शराब से बचना दियूतम पानमस्त्रिया चरत रहीन ता तीसरा मांस चौचा पाचवा सौना जो बेईवानी से कमाया धन है उसमें कल्योग का वास है राजा परिक्षित की बुद्धी बेगड़ गई जिससे उन्होंने एक संत का पमान कर दिया संत का पमान हुआ तो संत श्रंगी रिसी उनके पुत्र शमीक जी के पुत्र श्रंगी रिसी ने श्राप दे दिया इतिलंगित मर्यादम तक्षकाह सप्त में हनी परिक्षित को पता चला कि मुझे साथ दिन में मरने का श्राप लगा है, पुत्र को राजा बना के और शुकताल चले वहाँ, राजा परिक्षित ने शुकदेव भगवान का दर्सन किया, शुकदेव भगवान आए, हाँ जुड़कर प्रशन किया गुर्देव, जिसे साथ दिन में मरना हो उसे क्या करना चाहिए, तो जिसे साथ दिन में मरना हो, उसे क्या करना चाहिए, ऐसा प्रशन परिक्षित ने किया, शुकदेव भगवान कहने लगे भगवत चिंतन करना चाहिए, दौनों भगवत चिंतन में डूबे, आगे की चर्चाप कल करेंगे, आईए वड़े प्र और हम सब के बीच में परमश्रद्देय आदर्णिये महामंडलेश्वर इश्वुरानन जी हमारे बीच में उपस्तित हैं आदर्णिये उत्तम स्वामी जी के रूप में जिने सदेव स्मननी हम लोगों के लिए रहते हैं मैं बहुत ही सम्मान के साथ बड़े जोरदार और और वो शक्षियत जो कि सदेव इंदोर पर विशेश आशिरवाद जिनका रहा है ऐसे हमारे आदर्णिये उत्तम स्वामी जी के सीचर्णू में नमन करते हुए बंदन करते हुए आमंत्रित करना हो कि वे इस अवसर पर हमें मार्दर्शित करें लगना चाहिए कि इंदोर उन्हें उन्हें मंत्रित किया जोरदार तालिया बजना चाहिए जोरदार आगरीता यह हम सब का बड़ा सवभाग्य है कि हमारे मद्य पूझ्य महाराश्री भी आए हैं और जो अपनी कछा की गंगा से हम सब को उताप प्रोथ करते रहते हैं ऐसे महाराज श्री का हम सभी दर्शन लाव ले रहे हैं हम सब के लिए बड़ी क्रिपा है ठाकुर जी की के एक साथ जहां कछा हो उसे कछा के मद्य संत का दर्शन हो जाए तो समझ लो कछा पूरी हो गई ठाकुर जी ने उसे पूरा किया तो आप सभी के मद्य पूझ्य संत जी आए हैं पूझ्य महारा स्री के चरणों में बारंबार नमन और पावन दिव्य सुन्दर वानी आपकी हम सब स्रुवन करेंगे सदासेव्यां सदासेव्यां स्रीवत भागवती कथां यशास्रवन मात्रेन हरी चित्त समास्रयत अनंत ब्रह्मांड नायक परमात्मा आद्यशक्तिमा जगजननी मंचासिन व्यास्वरूपा अनिरुद्दाचारे जी महराज हमारे मद्यमे कैलास विजेवरगी जी तुल्सी भहिया और कि शरीर से नहीं लेकिन मन से संत ऐसे रमेश मंंद्योला के लिए बार जोड़दार तालियों से पूरे इंदोर नहीं इंदोर संभाग को अगर कथा कराने का किसी ने सिखाया हो तो वह सोभाग यह मुझे लगता है रमेश मंद्युला को प्राप्त होता है मैं कैलाज जी को जब भी देखता हूं आज से नहीं वर्ष्व से उनके साथ आत्मिक समंध रहे लगता है कि कही न कई पुर्व जन्म के कई राम तो नहीं है कोई हरीचन तो नहीं है जो इनके द्वारा धर्म रुपी गंगा इस छेत्र में कई बहीती है तो यह कई नाम सुनाई देता है जिसका नाम कैलाज विजेवर्गी है गंगा को हमेशा गो मुख चाहिए और इंदोर में धर्म रूपी गंगा में कैलास विजेवर्गी चाहिए इसलिए जादा उस परमात्मा से यही कहता हूँ आप अनिरुद्धाचारी जी मारास से बड़े अद्भूत अलव की जो समाधी भाव तुरिया अवस्ता परावानी पच्चेंती मध्यमा वहिकरी सभी का परिवर्टन करते हुए परमात्मा को प्राप्त कराने वाला और एक नहीं जो गंगा बहिने वाली वो मोक्ष दे न दे लेकिन भागवत रुपे गंगा में जिसने भी डूपकी लगाई उसका नाम मोक्ष में जरूर लिखा जाएगा महराज यह बुद्धी को परिवर्टन करने वाली है पाप विनाश के पुन्य दायनी है यश्या स्रवन मात्रेन हरी चित्त समास्रयत पठना सुरुनवा सद्यो वैकुंट फल दायकम इसका पठन स्रवन और भगवान कहते मत कथा वाचकम नित्यम मत कथा स्रवने रतम मत कथा प्र जो भी जिवातं मात्त मा उसका श्रवन कर ले मनन कर ले प्रेम से उसका गुनगान कर ले परमात्म मा कहते वो भग्त मुझे त्यागे या छोड़े लेकिन माय उज भग्तropolis नहीं युमैज को उसका पड़ी स्रुनीत्या नहीं करता हूं येंशाव कहते वावगा नाःम तेक्षामितम्नरा ऐसे नरका भगवान शरण गये प्रभू ताहू न त्यागा और गीता में यही कहते कि सरवधर्मान परित्यज्यमामेकम शरमम्रज इसलिए अपने जीवन में परमात्मा को प्राप्त करने का कैस्थान है चारो धाम बारा जोतिलिंग बावन शक्तिवीड सब्त पुरिया चारो धाम परमात्मा मिले न मिले लेकिन भागवत के चरणों में आ जाओ परमात्मा के प्राप्ति हो जाएगी यही से धाम तक आगया है एक संत के कता बदा कर पुर्ण करूंगा एक संत नाव से परिवर्तन के विहार कर रहे थे हैं कुछिक विकृत मानसिक्ता वाले लोगों ने उनको थोड़ा प्रताडित करने का प्रेत्न किया यहां तक कि उनके वस्त्र छीन ले फाड़ने का प्रेत्न किया परमात्मा ने उनसे कहा कि तू कहें तुम्हें अभी नाव डुबा दूँ नाव को पलट दूँ लेकिन वो भक्त कहता है प्रभू नाव को पलटनी की जरूरत नहीं है पलटना है तो इनकी बुद्धी का परिवर्तन कर दो तो आपको प्राप्त करा दे यही भागवत का प् परमात्मा के प्रिती प्रेम, समर्पन, स्रद्धा, विश्वाज, भक्ति अगर कई प्राप्त हो सकती है वो परमात्मा के चरणों में होती है इसले सूरता हो, आप लोग और निरुद्धाचारी जैसे व्यास स्वरूपा उस परात पर परमात्मा के स्रेश्ट साधन धाम मोक्षकर द्वारा और परमात्मा के चरणों में रहने वाले सुखी मीन जा नीर अगादा जी महरी शर्ण नहूं ये कही बादा ऐसे इश्वर की शर्णंगति में आप आखर बैटे हो निच्चिदे रूप से मैं कैलाज जी रमिक जी को बहुत-बहुत बदाई देता हूं और ऐसे ही स्रेश्ट कारिय जिनके द्वारा एक नहीं पताने कितने कारिय होते हैं एक नहीं चतुरंगी घरेक दिशाव का जी छेत्र में देखूं उच छेत्र में मैं परवक्त पे आप पहुच जाएए परमात्मा की प्राप्ति हो जाएगी ऐसे उनके द्वारा इतना स्रेश्ट स्थान उनके द्वारा तिर्त स्थान का पवित्र प्रतिष्टा करवा दी इश्वर निच्चे दे रूप से उनके द्वारा और क्या करवाएंगे यह मैं नही प्राव के साथ रहता है। मैं इस वर शे प्रार्थना करता हूं। ऐसे उनके दौरा भागवत रुपी, राम रुपी, शिव रुपी, क्रिष्ण रुपी, 24 ववतारों की पता हूं। अनके दौरा ऐसे ये गंगा प्रावीत होते रहे। और हमारा इंदुर्जई साक समाज ह हरेक्षेत्र का उनमें डुपकी लगाते रहे और परमात्मा का पत पे निरम तर उसन प्राप्त कराते रहे यह इश्वर के चरणों में प्रार्थना करता हूं और अपने वानी को विराम देने से पहले सभी की एश किर्थी सबलता संपन्नता सम्रद्धी मेरे नारायन आपको प्रदान करा दे इतना ही कहते हैं अपने वानी को विराम देता हूं सियावर राम चंद्र भगवा सुन्दर एक बार सुन्दर करतल ध्वनी महराश्री के लिए दिप्यवानी हम आप सबने श्रवन की आई अब भोले नाजी का पावन धर्शन करते हैं आप लोग प्रयम प आई भोले नाजी का पावन धर्शन कि मतंथेश्जम का पावन धर्शन liड telephone जोग म Champions नजी कि अग्वस्तावटर्शन कर को का ताट सुन्दर की आइ اई आई कं आई पावन धर्शन क्rias कॉले की आई लोग संप्य सुन्दर penis कं पावन धर्शन करते हैं लोग संबक्त का त estaban कि जे जे, जे, हर हर्फ हो आपे कर द शानी जानी राधे तौनों हाथ इठाइए और आज प्रायम पूरुबा के एक पर मस्ती से जूमिये फिर आर्थी करते हैं स्याम के बिना तुम आधे तुम्हारे बिना श्याम आधे राधे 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 आधों पहर जो हो रही एक किसर उसे सामरे की एक जगक दिक्ति हो रहे राधे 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 कर दोदाधे र Fr. जोह जो है रहाधे जादे गात सखे सपने में आए नदेला बोड़के कलाए सोखरतियों कमाल जादे सखे सपने में आए नदेला बोड़के कलाए सोखरतियों कमाल जादे सपने में आए नदेला स्यक्राइब। तुम्हादे तुम्हारे दिना शाहते राधे, राधे, राधे! रख यह वह गोगोट्र हाधे अ जaları अ्碧ैसand शुह कोधियों के रौी क्रिश्ण कि नहीं नौ ली पिडिया है आईये आर्ती का पावन धुकरें शुरी नारायोजर रौाओ शर्णम प्रपथिय श्रिमते नारायन तरहियो माँप चंद्रमामन सोर्जात स्च्छो शूर्चो अजायता स्रोत्राद्वायस्प्राणस्च मुखाखा जगनेरा जायता मन मैं बसाकर तेरी मूर्थी उतारूं मैं गिर्धल मैं दिर्धल तेरी आर्थी आर्थी मन मैं बसाकर तेरी मूर्थी उतारूं मैं गिर्धल तेरी आर्थी मन मैं बसाकर तेरी मूर्थी उतारूं मैं गिर्धल तेरी आर्थी मैं बसाकर तेरी मूर्थी उतारूं मैं गिर्धल तेरी आर्थी करोणा करो पश्चे हरो जान दो भगवन अब मैं फसीन आव मेरी तार दो भगवन दर्द की दवा तो मेरे पास है दर्द की दवा तो मेरे पास है का जिंतगी दयाती मैं फीख्य मांगती मन मैं बसाकर तेरी मूर्थी उतारूं मैं गिर्धल तेरी आर्थी मांगो तुझे से क्या मैं यहीं सोचों भगवन जिंदगी जब तेरे नाम कर दी अरपण सब कुछे तेरा कुछ नहीं मेरा सब कुछ तेरा कुछ नहीं मेरा हाँ चिन्ता है तुझे को प्रभू संसार की मन मैं बसाकर तेरी मूर्थी उतारूं मगिर्धल तेरी आर्थी जिसने तेरा नाम लिया उसके जाके भाग सोते हुए जीवन से अब तो प्राण जाग कम है जिन्दगी कर लो बंदगी प्रभू का हाथ हो तो मौत भी न मारची पन मैं बसाकर तेरी मूर्थी उतारूं में के धर तेरी आर्थी वेद तेरी महिमा गाये संत करे ध्याननारद गुण गान करे छेढवीन आतान भाक्त तेरी द्वार करते हैं फुकाय मन में बसा कर तेरी मोरती, ओ तारूम गिर घर तेरी आरती प्रूम गोरत कर्मा बताये देक्जा पिर्पिक राये जदिन उभाइщ बबेवा ते वर वंद्वो जब्द्वो जब्द्वेवा तोने वांधिया दोडंक प्लेवा सर्वंक वंद्वेवा खुरॉर विष्णु गुरॉर देवो है सगारॉर शाथ्याद्वार अप्रम्हा दजमे देवरॉ अर्ची दम्के सेवर्म नारायय," खीशने दावो दे रम्मा सोदेवं, क्रीधाय रम्मा कलम paradise dice रवन्स रवज़ाद कीनाए?" राम नूए मेंती द्रॺ्णचरम समझे हरीEEP। डर्राविशन तरव्ला, गश्ना गश्ना ՗षन, किश्ना गषन, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे बिस्रा हरे मिष्णा तरस रहे नेना तरस रहे नेना तरस रहे नेना भागवत महापूरान की जैए जैष्री राधे श्या मुझा और आभि शाय वजे प्रश्नुत्री होगी यहां और कल सुवह शाधरominaुब बजे गुरु मंत्र होगा जिन्हें गुरुमंत्र लेना है कल सुवह साढ़े नौ बजी मिलना भी होगा मंत्र भी और अभी साथ बजे मिलना और मंत्र हनुमान दास जी महराज जी से कर्बद्य प्रार्थना कि वे गुरुजी का अत्मिक स्वागत अभिनेंदन करें हमारे बहुत ही वरीष्ट सा वरीष्ट से और अच वागत प्रार्थना नि वेदन कि गुरुवर अगरा दास जी का जोरता तालिया बजना चाहिए जाहिए और अश्री बीश्रा डेटा यहेश्र युटिश्ञ भी अंचित नानव जैजै स्रीक्रिश्णा जैजै स्रीक्रिश्णा जै जै त्रीक्रिशना सर्ण पड़े की लाज है तुम राखो भुने लाज तोनों हुजा मजार जे जरों चरन में अज सियावर राद जै जै राद पेरे प्रभुरा मुझे जै राद तरह कन्याड जै राद और हमारा सोवाग्या है मैं रमेश दादा से निवेदन करूंगा कि मद्द्प्रदेश शाषन के मंतरी तुलसी राम सिलावट जी का स्वागत अभी निनन अभी वादन करें और जोरदार तालिया हमारे मंत्रदेश सरकार की और से टुल्सी रामजी सिलावट जी लगातार यहाँ पर उपस्तीत होकर पुन लाब ait और पूरे मर्दो प्रदेश के लिए पूनी लाब का मारहे हैं बमति सम्मान के साथ बड़े आधर के साथ दो शर्च अम्नर करूं जोड़ कार ताढ़ियो से मंत्रित कीजिए तुल्सी राम सिलावट जी को हर हर महां हादे जब क्यान की गंगा स्वामी जी और तुल्सी का बोलना जरूरी है क्या बुलकुर नहीं है ना इंदावर के एक बड़े संद उनका नाम रमेज जी ऐसे ताली बजा दो जोरदार रमेज जी हमारे रास्ति महास्चिव केलाज जी अभी स्वामी उत्तम द्वामी जी ने का हा इस मालवा इस मर्ड प्रदेश में स्वामी जी जो काम धर्म का कला का संस्कती का और ये कथा का किसी व्यक्ति ने किया है उस व्यक्ति का नाम रमेज जी है एसे रमेज जी मैं मात सक्ती के चर्णों में फिडाम करता हूँ आप जानते कि धर्म संस्कती आस्ता विश्वास किसे ने अक्छून रखा है संतों के बाद तु वह आपने रखा है इसलिए मैं आपका मर्द्य प्रदेश सरकार की और से मुक्वपंति सीराव जी की और से स्वामी जी आपका स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ और देश के केंद्री मंत्री प्रम सद्दे जोती राय सिंद्या जी की और से भी आपका स्वागत आपका अभिनंदन जो ग्यान की गंगा विश्वास की गंगा, धर्म की गंगा, संस्कती की गंगा, आश्चा की गंगा, जब आपके मुकाट से वेहरे ही हो, मेरी आप से प्रातना है इस विश्वास की गंगा और ग्यान की गंगा को समारें और अपने घर तक लेके जाएं अपने समाज और अपने रास में लगाएं मैं पुना स्वामी जी आपका स्वागत अभिनंदन इस माहिल्या की नगरी में रमेज जी की तरफ से केलाज जी की तरफ से पूरी नौर की तरफ से आपका स्वागत आपका अभिनंदन कि चोरदार तालिया कुंसी राम सुल्यावड़ जी के लिए आव गुरू चोड़नों में एक बार जयकारा लगा लें पुलसत गुरू भगवाने की और बहुत-बहुत रदे से अभिनेंदन करते हैं हम सब के लाड़े